हेलो बच्चों, आप सभी का स्वागत है इस वीडियो में। और इस वीडियो में हम लोग पढ़ रहे हैं class 8 के साइंस के चैप्टर नंबर 5 को। और चैप्टर नंबर 5 है हमारा conservation of plants and animals. तो यहाँ पर ये जो चैप्टर है, इस चैप्टर में हमें पढ़ना है कि हमारे आसपास की जो दुनिया है, यहाँ पर जो बहुत सारे प्रजातियों के, बहुत सारे स्पीसीज के प्लांट्स और animals प्रेजेंट हैं, उनको हम लोग कंजर्व कैसे करेंगे या फिर कंजर्व कैसे किया जाता है। देखिए भाई, हमारी दुनिया में आज अगर आप देखते हैं तो आप अपने आसपास देख रहे हो कि शहर बहुत ग्रो कर रहे हैं। बहुत जगहों पर एकदम तुमको दिखेगा कि टाइल्स रोड पर बिछाए गए हैं, सड़क एकदम पक्के सड़क बनाए गए हैं। लेकिन तुमको यह पता होना चाहिए कि जिस इलाके में तुम्हारा घर है या जिस सड़क से तुम जाते हो या जहां तुम्हारा गांव है, वहां कभी पहले जंगल हुआ करता था। उसी प्रकार से बहुत सारे इलाके ऐसे हैं जहां पर आज भी जंगल हैं, लेकिन उनको भी धीरे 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 खत्म किया जा रहा है। तो यहां पर उन जंगलों को हम बता, बचाने की बात करने वाले हैं और उन जंगलों में रहने वाले जो जीव जंतु हैं उनको कैसे बचाया जाता है, ये चीज समझने वाले हैं। देखिए भाई, यहां पर हम लोग क्या टॉपिक पढ़ रहे हैं, conservation of plants and animals. ठीक है भाई, हम समझ रहे हैं कि प्लांट्स और animals को कैसे बचाना है, लेकिन फिर यहां पर हम लोग जंगल यानी कि फॉरेस्ट की क्यों बात कर रहे हैं? हम लोग यहां पर अपने आसपास रहने वाले कुत्ते बिल्ली इनकी बात क्यों नहीं कर रहे हैं? भाई उनको भी बचाना जरूरी है, लेकिन जंगल पर यहां पर फोकस इसलिए ज्यादा किया जा रहा है क्योंकि अगर आप जंगल को डिटेल में स्टडी करेंगे, जंगल के बारे में, फॉरेस्ट के बारे में जानेंगे, तो आपको पता चलेगा कि हमारी दुनिया में जितने प्रजाति के, जितने तरह के जीव जंतु रहते हैं, उनमें से बहुत बड़ी संख्या में जीव जंतु कहां रहते हैं? जंगल में रहते हैं। ठीक है, हमारे शहर में तुम देखो तो कौन रहता है भाई? हमारे शहर में इंसान रहते हैं। इंसानों के अलावा कुत्ते, बिल्ली, गाय या फिर हो सकता है और कुछ छोटे मोटे जानवर रहते हो। लेकिन जब तुम किसी जंगल को देखोगे ना, तो जंगल में लाखों तरह के जीव जंतु रहते हैं। जंगल में क्या तुमने आज तक कभी शहर में बाघ घूमते हुए देखा है, शेर घूमते हुए देखा है, या फिर बहुत सारे सांप देखे हैं? कीड़े मकोड़े उतने ज्यादा दिखते हैं क्या? जी नहीं। लेकिन जंगल में जाओगे तो इतनी सारी प्रजातियां तुम्हें दिखेंगी, इतना वेरिएशन दिखेगा कि तुम बोलोगे यार ये सब चीज तो मैं जानता भी नहीं था, ये सब चीजें मैंने देखी भी नहीं थी। तो यहां पर हम लोग इस चैप्टर में जंगल की बात करने वाले हैं, फॉरेस्ट की बात करने वाले हैं, क्योंकि फॉरेस्ट में बहुत बड़ी संख्या में प्लांट्स और animals दोनों की प्रजातियां रहती हैं। ठीक है, तो यहां पर यही चीज आपको यहां पर बात किया जा रहा है। इंट्रोडक्शन है आपका चैप्टर का, क्या कहता है? कहता है कि we saw in class 7 that Paheli and Boojho had visited the forest along with Professor Ahmad and Tibu. जो हमारे पहेली और बूझो हैं वो जंगल गए थे। हमने क्लास सेवेंथ में पढ़ा था कि वो जंगल गए थे अपने प्रोफेसर अहमद और प्रोफेसर टीबू के साथ, ठीक है। कहता है कि they were eager to share their experiences with their classmates. Other children in the class were also eager to share their experiences as some of some of them had visited Bharatpur sanctuary. मतलब बात यहां पर सिंपल है कि देखो भाई, ये जो बच्चे हैं ये क्लास के बच्चे हैं, इनमें से कुछ बच्चे गए थे घूमने आपको जंगलों में, कुछ बच्चे सेंचुरी घूमने गए थे, कुछ बच्चे जो थे उन्होंने काजीरंगा नेशनल पार्क के बारे में पढ़ा था। मतलब ये बच्चे जो थे इन्होंने जंगलों के बारे में कुछ बातें जानी थी और इनसे इनका क्यूरियोसिटी जाग गया था जंगलों के बारे में बात करने के लिए। ये सभी लोग नेशनल पार्क के बारे में, सेंचुरी के बारे में, बायोस्फीयर रिजर्व के बारे में, टाइगर रिजर्व के बारे में, इन सब चीजों के बारे में बात करना चाहते थे। और यहां पर इस चैप्टर में हम भी इन्हीं चीजों की बात करेंगे और इन्हीं चीजों को समझने की कोशिश करेंगे। अब यहां पर यही सवाल आता है कि भाई हमारे देश में जब तुम पता करोगे तो हमारे देश में तरह-तरह की चीजें तुमको मिलेंगी। देखो यहां पर हमारे देश में नेशनल पार्क मिलेंगे तुमको, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी मिलेंगे, बायोस्फीयर रिजर्व मिलेंगे, टाइगर रिजर्व मिलेंगे और भी तरह-तरह की चीजें मिलेंगी। तो सवाल यहां पर यह उठता है कि इन सब चीजों को क्यों बनाया गया है, ऐसा क्या है यहां पर कि भाई इनको स्पेशली नेशनल पार्क बोला जा रहा है, एक को वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बोला जा रहा है, बायोस्फीयर रिजर्व बोला जा रहा है, ऐसा क्या है यहां पर? तो भाई देखो बात यहां पर यह है कि देखो हम अपने आसपास, जैसा मैंने शुरुआत में ही बोला कि हमारे आसपास हम देख रहे हैं कि जंगल जो हैं वो धीरे-धीरे गायब हो रहे हैं। क्यों गायब हो रहे हैं भाई? क्योंकि हम लोग बड़े-बड़े शहर बना दे रहे हैं, हम लोग जो हैं अपना गांव बना दे रहे हैं, हम लोग जो हैं रोड बना दे रहे हैं, फैक्ट्री लगा दे रहे हैं। इसके अलावा हम लोगों को खेती करना है तो हम लोग जंगल काट के जमीन पर खेती करने लग रहे हैं। तो भाई हम लोग अपनी जरूरतों के लिए बहुत बड़े स्तर पर जंगलों को साफ करते जा रहे हैं, खत्म करते जा रहे हैं। अब जब हम जंगलों को खत्म करते हैं ना, तो जंगल में वो जो छोटे-मोटे पौधे होते हैं, पेड़ होते हैं, वो जो प्रजातियां होती हैं वो भी खत्म हो जाती हैं। साथ में जंगलों में रहने वाले जो जीव जंतु हैं उनका घर भी खत्म हो जाता है और उनको रहने के लिए घर नहीं बचता है।
तो भाई यहां पर बात यह है कि सरकार ने जब देखा कि भाई ये जो हमारे फॉरेस्ट हैं, इन फॉरेस्ट को बहुत बड़े स्तर पर काटा जा रहा है और अगर ऐसा चलता रहा तो एक दिन ऐसा आएगा कि हमारे देश में सारे फॉरेस्ट गायब हो जाएंगे और वहां रहने वाले जीव जंतु भी गायब हो जाएंगे, क्योंकि उनका घर ही फॉरेस्ट है और फॉरेस्ट गायब तो वो भी गायब। तो फिर यहां पर क्या होगा, हमारे पास इतने जो प्रजातियां हैं जीव जंतु के, ये नहीं बचेंगे, ये जो बड़े-बड़े जंगल हैं ये नहीं बचेंगे। तो सरकार ने क्या किया, अलग-अलग इलाकों को ध्यान में रखते हुए अलग-अलग इलाकों में पेड़ पौधों को बचाने के लिए, वहां पर रहने वाले जीव जंतुओं को बचाने के लिए, उनके घर को बचाने के लिए उन्होंने क्या किया, सरकार के लोगों ने क्या किया, अलग-अलग चीजें बना दी। जैसे कहीं पर नेशनल पार्क बना दिया, कहीं पर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बना दिया, कहीं पर बायोस्फीयर रिजर्व बना दिया। अब देखिए तीनों को डिटेल में हम आगे पढ़ेंगे कि भाई नेशनल पार्क क्या होता है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी क्या होता है, बायोस्फीयर रिजर्व क्या होता है, ये हम आगे पढ़ेंगे। लेकिन यहां पर बेसिकली आप ये समझ लीजिए कि ये जो चीजें बनाई गई हैं ये सारे बनाए गए हैं ताकि फॉरेस्ट को कंजर्व किया जा सके, फॉरेस्ट को प्रोटेक्ट किया जा सके और यहां पर लोगों को जाने से रोका जा सके, यहां पर लोगों को पेड़ काटने से रोका जा सके, जानवरों को मारने से रोका जा सके। इसलिए ये सारी चीजें सरकार द्वारा बनाई गई हैं। अब यहां पर आगे बढ़ते हैं तो आगे हमारे सामने क्या है टॉपिक, टॉपिक है डिफॉरेस्टेशन एंड इट्स कॉजेज। अब है डिफॉरेस्टेशन, इसकी बात तो हम लोग कर चुके। जब बड़े स्तर पर हम लोग जंगलों की कटाई करते हैं, जंगलों को साफ कर देते हैं, तो वही सिंपली हमारा डिफॉरेस्टेशन होता है, ठीक है। अब देखो दो चीजें होती हैं, एक तो हमारे पास क्या है, एक हमारे पास पेड़ है और इस पेड़ को हमने क्या किया, काट दिया और पेड़ को काट करके हमने हटा दिया। तो क्या ये डिफॉरेस्टेशन की बात हम लोग कर रहे हैं? नहीं, ये सिंपली ट्री कटिंग है। डिफॉरेस्टेशन की बात हम लोग तब करते हैं जब किसी इलाके में बहुत घनघोर घना जंगल हो, इस प्रकार का जंगल हो और यहां पर बहुत सारे पेड़ हो और इस पूरे इलाके को हम लोग साफ कर दें, यहां पर जितने भी पेड़ हैं गायब कर दें, जितने भी पौधे हैं गायब कर दें, पूरा क्लीन कर दें और इस प्रकार से जंगल हमारा गायब हो जाए, तब हमारा हो जाता है डिफॉरेस्टेशन, ठीक है। तो इसी डिफॉरेस्टेशन की आइए यहां पर हम लोग क्या करते हैं, बात कर लेते हैं। अब यहां पर देखिए क्या कह रहा है, कह रहा है कि a great variety of plants and animals exist on earth. हमारे अर्थ पर बहुत प्रकार के प्लांट्स और एनिमल्स एग्जिस्ट करते हैं।
मेरे ख्याल से करीब 6 लाख या 8 लाख प्रकार के पौधे हैं और करीब इतने ही प्रकार के हमारे जीव जंतु हैं, animals हैं, ठीक है। मतलब सोचो कितने वैरायटी के हमारी दुनिया में animals हैं, प्लांट्स हैं, ठीक है। और इनमें से ज्यादातर जो सर्वाइव करते हैं वो जंगलों में सर्वाइव करते हैं। जैसे कि तुम अगर कई बार सुनते होगे कि भाई हमारे देश में जो बाघ हैं उनकी संख्या कम हो गई है, हमारे देश में जो हैं कई आ, जैसे ब्लैक बक है या फिर और भी कई सारे जानवर हैं उनकी संख्या कम हो गई है। तो भाई संख्या कम क्यों हो गई है? कम इसलिए हो गई है ना कि हम वो जिस इलाके में रहते थे, जिन जंगलों में रहते थे, हमने उन जंगलों को काट दिया, हम जंगलों में जाकर उन जानवरों का शिकार करने लगे, उनको गोली मारने लगे, इसलिए उनकी संख्या कम होने लगी। तो यहां पर यही चीज कहता है कि हमारी दुनिया में बहुत वेराइटी के प्लांट्स और animals रहते हैं और हमारे लिए जरूरी है, ऐसा नहीं है कि हम लोग शौक से जाकर जानवरों को बचाना सिर्फ चाहते हैं कि हम लोग अच्छे इंसान हैं और जानवरों को बचाएंगे, पेड़ पौधे बचाएंगे तो हमको अच्छा लगेगा, ऐसी बात नहीं है। इनका सर्वाइवल जरूरी है ताकि हम लोग जिंदा रह सकें, यानी मानव जाति को जिंदा रहने के लिए, हमारे प्रकृति को अच्छा रहने के लिए इन जानवरों और इन पेड़ पौधों का भी जिंदा रहना जरूरी है, क्योंकि अगर ये खत्म हो जाते हैं तो कुछ समय के बाद हम लोग भी खत्म हो जाएंगे और पृथ्वी पर जो हमारा ये व्यवस्था बना हुआ है जिसमें कि सभी जानवर जीवित रहते हैं, अच्छी जिंदगी जीते हैं, वो भी खत्म हो जाएगा। तो यहां पर बात क्या है? बात यह है कि भाई इनको बचाने के लिए हमें क्या करना है? हमें जंगलों को बचाना है, क्योंकि मैंने शुरू में ही कहा कि हमारे दुनिया में, विश्व में जितने भी जीव जंतु रहते हैं उनमें से ज्यादातर कहां रहते हैं? जंगलों में रहते हैं। तो यही चीज कहता है कि today a major threat to survival of this organism is deforestation. इनके जिंदगी को सबसे बड़ा खतरा क्या है भाई? डिफॉरेस्टेशन है। यानी जो जंगलों को हम लोग साफ करते जा रहे हैं वो इनके लिए बहुत बड़ा खतरा है। देखिए यहां पर अगर आपको लग रहा हो यार ये तो कोई बहुत बड़ा चीज नहीं है, डिफॉरेस्टेशन, थोड़ा मोड़ा जंगल काटा जाता है, नहीं। आप कभी अगर यूट्यूब पर बहुत सारे वीडियोस अवेलेबल हैं, तो मैं तो यहां नहीं दिखा पाऊंगा क्योंकि बहुत लंबा वीडियो है वो, ठीक है। तो उसमें आप कभी सर्च कीजिएगा डिफॉरेस्टेशन विथ गूगल अर्थ, तो वहां पर कई सारे वीडियोस उन्होंने दिखाया गया कि आज के 20 साल पहले कितने जंगल हुआ करते थे और आज कितने जंगल होते थे, किन इलाकों में जंगल थे, नहीं थे, आज नहीं है। तो आपको पता चलेगा कि पिछले 10 से 20 साल में ही हमारे दुनिया में इतने ज्यादा जंगल काट दिए गए हैं कि सोचिए कि उसके हिसाब से आज के पिछले 100 साल में, 200 साल में कितने जंगल काटे गए हैं। तो बहुत बड़े स्तर पर जंगल काटे जा रहे हैं और इन जंगलों के कटने की वजह से यहां जो different variety of plants available थे वो भी खत्म हो रहे हैं, और साथ में यहां पर इन जंगलों में जिन जानवरों का घर हुआ करता था वो जानवर भी साथ में खत्म होते जा रहे हैं।
तो यहां पर अगर फॉरेस्ट खत्म हो जाता है, ये प्लांट्स और animals खत्म हो जाते हैं, तो हम लोग भी सर्वाइव नहीं करने पाएंगे, हम लोग भी जिंदा नहीं बचने पाएंगे। यहां पर डिफॉरेस्टेशन के बारे में बताया गया, we know that deforestation means clearing of forest and using that land for other purposes. Deforestation का सिंपल मतलब क्या? सिंपल मतलब कि भाई जंगलों को साफ करना और उस जमीन को जिस पर जंगल था उसको किसी दूसरे काम के लिए यूज करना। Trees in the forest are cut for some of the purposes mentioned below. भाई जंगल क्यों काटे जाते हैं, मतलब जंगल में जो पेड़ हैं उनको क्यों काटा जाता है? तो सबसे पहला जो रीजन है वो क्या है, प्रोक्यूरिंग लैंड फॉर कल्टीवेशन। देखो भाई, आज जो मैंने शुरू में चैप्टर, वीडियो के शुरू में बात किया कि हम लोग शहर बना रहे हैं, रोड बना रहे हैं, फैक्ट्री लगा रहे हैं, ये सब चीजें कर रहे हैं। ये जो काम है ना, फैक्ट्री लगाना, रोड बनाना, शहर बनाना, ये सब पिछले 50-100 सालों में हो रहा है, ठीक है। तो उसके पहले जो जंगल मेनली कटते थे, इंसानों ने सबसे पहले जो जंगल काटना शुरू किया वो क्यों किया था? वो किया था क्योंकि उनको जमीन चाहिए था खेती करने के लिए। खेती को बढ़ाने के लिए लोगों ने बड़े स्तर पर जंगल काटे थे, ठीक है। फिर धीरे-धीरे क्या हुआ, लोगों ने लकड़ियों का यूज बहुत वैरायटी में करने लगे, मतलब वो तो पहले से यूज कर रहे थे लेकिन बहुत बड़े स्तर पर करने लगे, क्योंकि लोगों को क्या चाहिए था, अपने घर में फर्नीचर चाहिए था, या फिर अगर तुम कभी मिट्टी के घर में गए होगे तो मिट्टी के घर में जो छत वगैरह बनता है उसमें भी लकड़ियां यूज होती हैं, तो उसके लिए चाहिए था, और घर में चूल्हा जलाना है उसके लिए भी लकड़ियां यूज होती थी। तो कई सारे रीजंस में इंसान जो थे वो पहले यूज करते थे, जंगलों को काटने, काट के जो लकड़ियां मिलती थी उसको यूज करते थे। लेकिन पिछले 100 साल, 200 साल, 300 साल में ऐसा हुआ है कि हमारे दुनिया में इंडस्ट्रीज आ चुकी हैं, साथ में शहर बड़े, बहुत बड़े स्तर पर बनने लगे हैं, सड़कें वगैरह बनने लगी हैं। तो इन कारण से भी यहां पर आज के समय में बहुत बड़े स्तर पर हम लोग जंगलों को, पेड़ों को काट रहे हैं। तो ये मेनली रीजन होता है कि क्यों जंगलों को काटा जाता है, क्यों पेड़ों को काटा जाता है, ठीक है। तो ये आपका एक प्रकार से हो गया ह्यूमन फैक्टर, मतलब कि यहां पर इंसान क्यों जंगलों को काटते हैं। अगर आपसे यह पूछा जाए कि इंसानों के द्वारा क्या कारण है कि जंगल काटे जाते हैं, तो ये आप यहां पर बता सकते हैं। मतलब डिफॉरेस्ट, डिफॉरेस्टेशन के कॉज पूछे जाएंगे जो इंसानों के कारण होते हैं, तो ये पॉइंट्स हो गए। लेकिन वहीं पर कुछ ऐसे कारण भी हैं जिससे कि नेचुरली जंगल गायब हो जाते हैं, जंगल खत्म हो जाते हैं, जैसे कि फॉरेस्ट फायर, जंगलों में आग लग जाता है, ठीक है। आपने जो पिछला चैप्टर पढ़ा वहाँ पर आपने बात किया, हमने बात किया था फॉरेस्ट फायर के बारे में कि कई बार क्या होता है कि भाई अब खुद ब खुद वहाँ पर गर्मी इतनी ज्यादा बढ़ जाती है, सूखे पत्ते होते हैं, उनका टेम्परेचर राइज करता है, इग्निशन टेम्परेचर से ऊँचा ऊँचा जाता है, जंगल में आग लग जाता है और उस फॉरेस्ट फायर की वजह से बहुत बड़े इलाके का जंगल क्या हो जाता है, जल जाता है, खत्म हो जाता है। इसके बाद कई बार क्या होता है कि बहुत भयानक सूखा आता है, समझ समझ गए, बहुत भयानक सूखा आता है, ड्राउट आता है और उससे जंगल गायब हो जाते हैं। देखिए हमने अपनी जिंदगी में सूखा देखा नहीं है, ड्राउट देखा नहीं है, तो हम उस चीज को समझ नहीं सकते हैं। देखिए पहले क्या होता था, आज के 50 साल पहले, 100 साल पहले, जब हमारे पास इतना अच्छा सिस्टम नहीं हुआ करता था, हमारे पास नहर वगैरह उतने नहीं होते थे या फिर बाँध वगैरह उतने नहीं होते थे, तो कई बार जब सूखा आता था ना तो लोग 5 साल तक, 10 साल तक बहुत मुश्किल से जिंदगी काटते थे। वहाँ पर पानी बिल्कुल गायब हो जाता था, जमीन पूरी तरीके से सूख जाती थी, खेती लायक नहीं होता था। और जब ऐसा सूखा आता था तो उस समय में जो जंगल होते थे वो भी बहुत बड़े स्तर पर साफ हो जाते थे, उनमें भी जो पेड़ पौधे होते थे वो सब मर जाते थे, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर अगर हम लोग देखें तो बोलता है कि और कोई कॉज आपको पता है तो आप खुद से इसमें बता सकते हैं। अब यहाँ पर हमने समझ लिया कि डिफॉरेस्टेशन क्या है, क्यों होता है, ये सब हमने समझ लिया। अब भाई यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि डिफॉरेस्टेशन का कंसीक्वेंस होता है, क्या होता है कंसीक्वेंस, मतलब नुकसान क्या होता है, तो वही चीज समझते हैं। देखो भाई जंगल हमारे लिए बहुत फायदेमंद है, जंगल फायदेमंद हैं, उनमें से कुछ पॉइंट्स हम लोग समझ लेते हैं। जैसे कि हम लोग सिंपली सोचो कि हम लोग क्या इनहेल करते हैं, हम लोग ऑक्सीजन लेते हैं, ऑक्सीजन लेते हैं तो फिर CO2 छोड़ते हैं, और CO2 जाता कहाँ है भाई, एटमॉस्फेयर में जाता है। अब एटमॉस्फेयर में C2, CO2 गया तो CO2 फिर तो बहुत हो जाएगा अगर उसको यूज नहीं किया जाएगा। तो यहाँ पर जो प्लांट्स होते हैं वो क्या करते हैं, CO2 को कंज्यूम करते हैं और वो उसको O2 में कन्वर्ट कर देते, देते हैं फोटोसिंथेसिस प्रोसेस के दौरान, ठीक है। तो हमारे एटमॉस्फेयर में CO2 के लेवल को मेंटेन करने के लिए हमारे जो जंगल होते हैं, प्लांट्स होते हैं, ये काम आते हैं, ठीक है। इसके साथ साथ अगर हम लोग देखें तो जो जंगल होते हैं, पेड़ होते हैं, वो जमीन को पकड़ करके रखते हैं, और जमीन को जब पकड़ करके रखते हैं तो उससे वो जमीन जो है उसको इरोजन को रोकते हैं, मतलब जो मिट्टी है उसको बहने से रोकते हैं, मिट्टी की क्वालिटी अच्छी रखते हैं, और साथ में न्यूट्रिएंट्स उनमें भरपूर होता है अगर जंगल होते हैं तो। तो देखिए वही बात है कि भाई देखो, जो फायदा है जंगल होने से, उसी का उल्टा नुकसान है जंगल के गायब होने से, ठीक है। तो यहाँ पर नुकसान देखोगे, इसी को उल्टा कर दो तो तुमको पता चल जाएगा कि जंगल होने से क्या फायदा है, ठीक है।
जैसे यहाँ पर पॉइंट्स अगर हम लोग देखते हैं तो यहाँ पर कहता है कि deforestation increases the temperature and pollution level on the earth. भाई ये पॉइंट है कि डिफॉरेस्टेशन की वजह से अर्थ का टेम्परेचर राइज करता है, पॉल्यूशन लेवल राइज करता है। पॉल्यूशन लेवल कैसे राइज करता है भाई? अभी तुरंत हमने CO2 की बात की कि प्लांट जो होते हैं वो CO2 को कंज्यूम कर लेते हैं, खा जाते हैं, खत्म कर देते हैं। तो भाई अगर प्लांट नहीं होंगे तो क्या होगा? CO2 का मात्रा बढ़ जाएगा, पॉल्यूशन बढ़ जाएगा। इसी के बाद प्लांट्स जो होते हैं वो हमारे इलाके के किसी भी इलाके में अगर जंगल है तो वहाँ पर टेम्परेचर को कम रखने में मदद करते हैं। तो प्लांट अगर नहीं होंगे तो क्या होगा भाई? टेम्परेचर राइज कर जाएगा, ठीक है। इसके अलावा और लेवल पर भी आगे बात करेंगे कि टेम्परेचर राइज करने का क्या मतलब है। इसके साथ साथ कहता है कि it increases the level of carbon dioxide in the atmosphere. Carbon dioxide का लेवल इंक्रीज करता है अगर पेड़ नहीं होंगे तो। ग्राउंड वाटर लेवल लोअर हो जाता है, जो जमीन के नीचे से हम लोग बोरिंग करके पानी निकालते हैं उसका लेवल नीचे चला जाता है, पानी नीचे चला जाता है, क्योंकि पेड़ जो होते हैं वाटर लेवल को मेंटेन करके रखते हैं। इसके साथ ही जो डिफॉरेस्टेशन होता है, डिफॉरेस्टेशन की वजह से नेचर का बैलेंस डिस्टर्ब हो जाता है। नेचर में बैलेंस डिस्टर्ब होने का मतलब क्या? पहले के जमाने में जितना ऑक्सीजन जनरेट हो रहा था उतना ऑक्सी, सॉरी जितना CO2 जनरेट हो रहा था वो प्लांट्स कंज्यूम कर ले रहे थे और O2 दे दे रहे थे। लेकिन अब क्या किया है, हमने जंगल काट दिए हैं, इंसानों की संख्या बढ़ गई है, जानवरों की संख्या बढ़ गई है, तो जितने CO2 हम लोग जनरेट कर रहे हैं उतना वो कंज्यूम नहीं कर रहे हैं। हमारे अर्थ पर क्या हो रहा है, CO2 का क्वांटिटी बढ़ता जा रहा है, उससे बहुत नुकसान हो रहा है। इसके साथ साथ हमने क्या किया, बहुत सारे जानवरों के घर उजाड़ दिए, उनके घरों को साफ कर दिया, जंगलों को साफ कर दिया। तो भाई वो भी एक प्रकार से क्या है, अब बैलेंस गड़बड़ हो गया, इंसानों की संख्या बहुत ज्यादा हो गई है और दूसरे जानवरों की संख्या बिल्कुल ही कम हो गई है, बहुत ही कम हो गई है। तो यहाँ पर हमने क्या किया है, बैलेंस को डिस्टर्ब कर दिया है कि सब कोई बराबर बराबर बैलेंस में पहले चल रहा था, लेकिन अब हर जगह इंसान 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 चल रहे हैं, इंसान जो चाह रहे हैं वो कर रहे हैं, जैसे चाह रहे हैं वैसे कर रहे हैं, दूसरे पूरे प्रजाति के प्रजाति जीव जंतुओं को हम लोग खत्म करते जा रहे हैं। अब यहाँ पर कहता है कि they were told by Professor Ahmed that if cutting of trees continues rainfall and the fertility of soil will decrease. अब यहाँ पर सवाल बूझो पूछता है या फिर उसके मन में सवाल आता है कि डिफॉरेस्टेशन की वजह से रेनफॉल कैसे कम होगा और इसके साथ साथ यहाँ पर सॉइल का फर्टिलिटी कैसे कम होगा, और साथ में यहाँ पर हम एक तरफ बात कर रहे हैं कि रेनफॉल कम हो जाएगा और दूसरी तरफ बात है कि हमारा बाढ़ भी आ जाएगा, ऐसा क्यों होगा भाई? तो यहाँ पर यहाँ पर यही चीज आगे अहमद कंटिन्यू कर रहे हैं, professor Ahmed, there will be increase chances of natural calamities such as floods and droughts. तो भाई बात है कि यहाँ पर अगर पेड़ नहीं होंगे तो बारिश नहीं होगा, और दूसरी तरफ हम लोग बोल रहे हैं पेड़ नहीं होंगे तो बाढ़ भी आ जाएगा। तो ये चीज तो थोड़ा डाउट वाला है। आइए आगे देखते हैं। तो यहां पर अगर हम लोग देखें तो फिर से वही CO2 की बात की गई है, टेम्परेचर कैसे राइज करेगा इसको समझाया गया है कि देखो भाई, हमने शुरू में क्या पढ़ा है, मतलब पहले क्लास सेवन में क्या पढ़ा है कि जो प्लांट्स होते हैं वो CO2 कंज्यूम कर जाते हैं, ठीक है। हम जो CO2 छोड़ते हैं उसको प्लांट्स ले लेते हैं, फोटोसिंथेसिस प्रोसेस के दौरान ऑक्सीजन बना देते हैं और ऑक्सीजन को एटमॉस्फेयर में छोड़ देते हैं, एक साइकिल चलते रहता है, ठीक है, ये चीज हमने पढ़ा है। लेकिन हम जब जंगल साफ कर देंगे तो क्या होगा, पेड़ों की संख्या कम हो जाएगी। पेड़ों की संख्या कम हो जाएगी, इसका मतलब क्या, जो CO2 हम लोग रिलीज कर रहे हैं उनमें से कम CO2 यहां पर कंज्यूम किया जाएगा प्लांट्स के द्वारा, बाकी जो है वो कहां रहेगा, बाकी हमारे एटमॉस्फेयर में रहेगा। बाकी हमारे एटमॉस्फेयर में रहेगा तो उससे क्या होगा, उससे CO2 की मात्रा बहुत बढ़ जाएगी और CO2 का मात्रा बढ़ने की वजह से हमारे अर्थ पर क्या होगा, ग्लोबल वार्मिंग होगा। ग्लोबल वार्मिंग का मतलब क्या हुआ, मतलब कि हमारा जो अर्थ है उसका टेम्परेचर राइज करेगा। जितना एवरेज टेम्परेचर पूरे अर्थ का है उसका टेम्परेचर राइज करेगा, गर्मी बढ़ेगी। अब ऐसा क्यों होता है, क्योंकि यहां पर जो CO2 होता है वो क्या करता है, हीट को ट्रैप कर लेता है और उससे अर्थ का गर्मी बढ़ता है। अब इसको जरा सा समझते हैं, इसका क्या मतलब हुआ। देखो भाई, यहां पर यह अर्थ है, यहां पर अर्थ है और यहां पर मान लो कि हमारा सन है, ये सन है। अब सन से हमारे अर्थ पर क्या आ रहा है, लाइट रेज आ रहे हैं, गर्मी भी आ रही है। जो देखो भाई सूरज की रोशनी पड़ती है तुमको गर्मी भी लगता है, तो गर्मी भी आ रही है, लाइट रेज भी आ रहे हैं। लेकिन यहां पर तुमको एक चीज समझना चाहिए कि देखो जो सूर्य से लाइट रेज आ रहे हैं, जो गर्मी आ रही है, वो गर्मी जब अर्थ पर पड़ती है तो इसमें से बहुत सारी गर्मी जो है वो हमारे अर्थ से रिफ्लेक्ट होकर के वापस कहां चली जाती है, वापस हमारे स्पेस में, अंतरिक्ष में चली जाती है। लेकिन यहां पर क्या होता है, जब हम लोग CO2 की मात्रा बढ़ा देते हैं तो CO2 क्या करता है, हमारे एटमॉस्फेयर में एक प्रकार का लेयर बना देता है। इस प्रकार से जितना ज्यादा मात्रा होगा उतना मजबूत लेयर होगा। अर्थ के चारों ओर क्या करेगा, CO2 एक लेयर बना देगा। अब लेयर बनने के बाद यहां पर सूर्य की रोशनी तो हमारे अर्थ तक पहुंचेगी, हमारे अर्थ तक गर्मी पहुंचेगा, लेकिन क्या होगा कि जब ये गर्मी वापस अंतरिक्ष की ओर रिफ्लेक्ट करने की कोशिश करेगा तो जो ये CO2 का लेयर है ये क्या करेगा, ये हमारे गर्मी को, हीट को अर्थ से बाहर नहीं जाने देगा और एटमॉस्फेयर में ही ट्रैप कर लेगा। और ऐसे जब एटमॉस्फेयर में गर्मी ट्रैप हो जाएगी तो इसकी वजह से क्या होगा, हमारे अर्थ का टेम्परेचर राइज कर जाएगा, गर्मी बढ़ जाएगी।
ठीक है, तो इस प्रकार से यहां पर हमारा क्या होता है, ग्लोबल वार्मिंग होता है CO2 की वजह से, ठीक है, और भी गैसेस हैं उनकी वजह से भी होता है, ठीक है। अब यहां पर देखिए क्या कहता है, कहता है कि the increase in temperature on the earth disturb the water cycle and may reduce rainfall, this could this could cause droughts. मतलब क्या हुआ भाई, मतलब यहां पर यह है कि जब हमारे अर्थ का टेम्परेचर राइज करेगा तो टेम्परेचर राइज करने की वजह से हमारे अर्थ का वाटर साइकिल डिस्टर्ब हो जाएगा। वाटर साइकिल डिस्टर्ब होगा तो बारिश जहां होनी थी वहां होगा ही नहीं, समझ गए। जहां पर बारिश हर साल मई में होता था वहां नहीं होगा बारिश, तो वहां पर क्या हो गया, वहां पर ड्राउट की स्थिति आ गई। और बहुत सारे इलाके ऐसे हैं जहां पर बारिश नहीं होता है, वहां पर बहुत ज्यादा बारिश हो जाएगा तो वहां पर बाढ़ आ जाएगा। मतलब जो नॉर्मल सिचुएशन है ना उससे गड़बड़ हो जाएगा। कहीं पर बारिश होता है वहां पर नहीं होगा तो पूरा इलाका सूख गया, और कहीं पर बारिश नहीं होता है वहां पर बहुत बारिश हो गया तो वहां पर बाढ़ की स्थिति आ गई। तो यहां पर इस प्रकार से जो हमारा, अ, यहां पर जंगल की कटाई है उसकी वजह से क्या होता है, उसकी वजह से कहीं पर सूखा आ जाता है, ड्राउट आ जाता है, और कहीं पर हमारा बाढ़ आ जाता है। समझ गए। अब यहां पर आगे बढ़ें तो आगे बोलता है कि deforestation is a major cause which leads to change in soil properties. कि भाई जब हम लोग जंगल साफ करते हैं ना, तो जंगल साफ करने की वजह से जो सॉइल है, मिट्टी है, उसका भी गुण बदल जाता है, उसकी भी क्वालिटी बदल जाती है। कैसे भाई? देखो भाई यहां पर क्या है, सबसे पहले तो यह जान लो कि जंगल होने से क्या फायदा है। जंगल होने का मतलब क्या है, मतलब यहां पर यह है कि पेड़ हैं, बहुत सारे पेड़ हैं और घना जंगल है, इस प्रकार की हमारी स्थिति है। तो यहां पर देखो क्या होता है कि क-, किसी इलाके में जंगल होता है तो ये जो पेड़ होते हैं ये जमीन को पकड़ करके रखते हैं, पहली बात, मिट्टी को पकड़ करके रखते हैं। तो अगर यहां पर पानी भी आता है तो मिट्टी को इन जड़ों ने पकड़ करके रखा है तो मिट्टी बहेगा नहीं, पहली बात है। दूसरी बात, यहां पर बहुत सारे पेड़ हैं, बहुत सारे पेड़, पेड़ हैं, तो इनमें से कोई पेड़ अगर मर जाता है या किसी पेड़ की कोई डाली टूट करके जमीन पर गिर जाती है तो वो जो डाली है उसमें क्या है भाई, उसमें एक प्रकार से न्यूट्रिएंट्स हैं, और वो जो डाली है उसको यहां पर जमीन हमारा क्या कर लेगा, एब्जॉर्ब कर लेगा। तो आपने पढ़ा है क्लास सेवेंथ में कि यहां पर प्लांट जो है उसमें ऑर्गेनिक मैटर ऐड हो जाता है, यहां पर प्लांट्स को क्या मिल जाता है, यहां पर प्लांट्स को एक प्रकार से न्यूट्रिएंट्स मिल जाते हैं। आपने चैप्टर वन में भी इस चीज के बारे में पढ़ा है, ठीक है।
तो यहां पर क्या होता है, जब ऐसा करीब हजार साल तक या 100-200 साल तक होता है ना, तो यहां पर जो मिट्टी है उसकी क्वालिटी बहुत अच्छी हो जाती है, उसमें बहुत सारे मिनरल्स आ जाते हैं, न्यूट्रिएंट्स आ जाते हैं, सॉइल बहुत ही फर्टाइल हो जाता है, उसमें वाटर क्वालिटी बहुत अच्छी होती है, वाटर बहुत होता है, तो इसलिए ये सॉइल बहुत अच्छी क्वालिटी का हो जाता है। लेकिन क्या हो, अगर हम लोग यहां से क्या करें, इस पूरे जंगल को साफ कर देंगे, ये पूरा का पूरा जंगल हमने साफ कर दिया, जमीन को क्लीन कर दिया, तो क्या होगा यहां पर, अगर हम लोग यहां पर जमीन को क्लीन कर देते हैं तो यहां पर हमारा जो सबसे पहली बात, जो पेड़ है जिसके जड़ ने यहां पर पकड़ करके रखा हुआ है मिट्टी को, वो गायब हो जाएगा। गायब हो गया मतलब क्या, मतलब अब वहां पर पेड़ नहीं है, मिट्टी बिल्कुल फ्री है। तो अगर यहां पर पानी आएगा तो मिट्टी को साथ में बहा करके ले जाएगा, इरोजन होगा। इसी प्रकार से यहां पर जब हवा बहेगा तो हवा बहेगा तो मिट्टी को साथ में उड़ा करके ले जाएगा, जो धूल उड़ता है ना उसी प्रकार से उड़ा करके ले जाएगा। इसी प्रकार से यहां पर जो मिट्टी को लगातार ऑर्गेनिक मैटर मिल रहा था, मैन्योर मिल रहा था, वो भी मिलना बंद हो जाएगा। तो अगले 10-20 साल के बाद क्या होगा, ये जो मिट्टी है जो कि पहले बहुत ही अच्छी क्वालिटी की फर्टाइल मिट्टी हुआ करती थी, वो खत्म हो जाएगी। और यहां पर धीरे-धीरे जैसे जैसे समय बीतेगा वैसे वैसे यहां पर इस मिट्टी की फर्टिलिटी कम होती जाएगी। ठीक है, अब यहां पर क्या कहता है, कहता है कि physical properties of soil get affected by plantation and vegetation. ठीक है, तो प्लांटेशन और वेजिटेशन की वजह से फिजिकल प्रॉपर्टी अफेक्ट होती है, कैसे, वो चीज मैंने आपको समझा दिया। कहता है कि fewer tree result in more soil erosion. कम, कम मिट्टी, अरे सॉरी, कम यहां पर अगर पेड़ होंगे तो सॉइल इरोजन ज्यादा होगा। सॉइल इरोजन मतलब क्या, मतलब कि यहां पर अलग-अलग फैक्टर्स की वजह से, जैसे पानी की वजह से, हवा की वजह से, या फिर और किसी कारण की वजह से जो मिट्टी है वो एक तरीके से गायब हो जाती है। जैसे यहां पर देखिए, यहां पर पूरा कैसा इलाका आपको दिख रहा है, पूरा क्लीन इलाका, बस एक पेड़ है बीच में। यहां पर क्या हुआ, इलाके में बारिश हुआ, यहां से बारिश का पानी आना शुरू हुआ, पानी बह करके आया, बह करके जब पानी आया तो इस इलाके के पूरे मिट्टी को साथ में बहा करके ले गया। देख रहे हैं कितना गड्ढा बना हुआ है। इस प्रकार से यहां पर, यहां पर जो मिट्टी हुआ करती थी, जो कि बहुत अच्छी क्वालिटी की हुआ करती थी, वो मिट्टी यहां से गायब हो गई। तो सॉइल की क्वालिटी ख-, अच्छी हो गई कि खराब हो गई? खराब हो गई भाई, सॉइल की क्वालिटी कम हो गई। तो यहां पर यही बात है कि जब हम लोग डिफॉरेस्टेशन करते हैं तो डिफॉरेस्टेशन की वजह से सॉइल इरोजन बढ़ जाता है और साथ में सॉइल का टॉप लेयर जो है वो एक्सपोज हो जाता है, मतलब सॉइल का टॉप लेयर गायब हो जाता है और सॉइल के नीचे के लेयर एक्सपोज हो जाते हैं। नीचे के लेयर एक्सपोज होने का क्या मतलब है? नीचे के लेयर एक्सपोज होने का यह मतलब है कि देखो, जब हमारा जो मिट्टी होता है, मिट्टी में कई सारे लेयर्स होते हैं। सबसे ऊपर अच्छी क्वालिटी का मिट्टी होता है, बहुत ही फाइन होता है, बहुत ही अच्छा होता है, जो कि सॉइल इरोजन से बह गया। उसके नीचे देखोगे तो तुमको कंकड़ जैसे, पत्थर जैसी स्थिति मिलेगी, छोटे-छोटे बड़े-बड़े पार्टिकल्स मिलेंगे। उसके नीचे जाओगे तो पथरीला जमीन होता है। तो ऊपर का लेयर अगर गायब हो गया जो कि सबसे अच्छी क्वालिटी की थी, तो उसके बाद नीचे क्या होगा? नीचे हार्ड और रॉकी लेयर्स होंगे, जो कि अब एक प्रकार से हमारा सरफेस बन गया। ऊपर का इलाका गायब तो नीचे वाला अब सरफेस बन गया। वहां की क्वालिटी मिट्टी की अच्छी नहीं है तो वहां पर पेड़ पौधे अच्छे से नहीं उगेंगे। और साथ में यहां पर धीरे धीरे क्या होगा, जो इलाका पहले एक फर्टिल, फर्टाइल लैंड हुआ करता था, उपजाऊ जमीन हुआ करती थी, वो अब धीरे धीरे डेजर्ट में, रेगिस्तान में कन्वर्ट हो जाएगा। और यहां पर क्या होगा, यहां पर हमारा ये पूरा इलाका धीरे धीरे डेजर्ट में कन्वर्ट हो जाएगा। और ये जो हमारा प्रोसेस है जिसमें एक इलाका फर्टाइल लैंड से डेजर्ट में कन्वर्ट होता है, इसी को हम लोग डिफॉरेस्टेशन बोलते हैं। अब यहां पर आगे बढ़े तो आगे क्या बोल रहा है, आगे बोल रहा है कि deforestation also leads to decrease in water holding capacity of the soil. जब किसी इलाके का डिफॉरेस्टेशन होता है, मतलब कि वहां की मिट्टी उपजाऊ जमीन से, फर्टाइल लैंड से एक प्रकार से डेजर्ट में कन्वर्ट होती है, तो जब मिट्टी की क्वालिटी खराब होती है तो मिट्टी में वाटर होल्डिंग कैपेसिटी भी कम हो जाता है। मतलब कि आपने ये चीज पढ़ा है, आ, शायद पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है, कि अगर किसी इलाके में, किसी जमीन में हम लोग मैन्योर ज्यादा डालते हैं, ऑर्गेनिक मैटर ज्यादा डालते हैं, ऑर्गेनिक मैटर मतलब कि कोई पेड़ पौधा, कोई जानवर मर गया, सड़ गया, तो उसका जो कंटेंट मिट्टी में मिक्स हो जाता है, तो वो चीज अगर हम लोग ज्यादा डालेंगे तो वाटर होल्डिंग कैपेसिटी भी ज्यादा होता है मिट्टी का। लेकिन अगर किसी इलाके में बलुआई मिट्टी है या फिर वहां पर डेजर्ट जैसा सैंड है, अच्छा सैंड नहीं है, तो वहां पर वाटर होल्डिंग कैपेसिटी भी कम होती है। ठीक है, तो यहां पर क्या होगा, जैसे जैसे डिफॉरेस्टेशन होगा, मिट्टी की क्वालिटी खराब होगी, वैसे वैसे वाटर होल्डिंग कैपेसिटी भी कम होता जाएगा। यहां पर कहता है कि the movement of water from the soil surface into the ground is reduced. मतलब कि जो पानी सोखने की क्षमता होती है मिट्टी की, मिट्टी के अपने अंदर पानी ले लेता है, वो कम हो जाता है, और इस वजह से यहां पर फ्लड्स भी बढ़ जाते हैं, फ्लड्स भी आ जाते हैं। जैसे एग्जाम्पल के लिए समझो कि मान लो कि मेरा पूरा जिला है, मेरा पूरा डिस्ट्रिक्ट है, इस डिस्ट्रिक्ट में बहुत अच्छी मिट्टी है, बहुत अच्छी क्वालिटी का यहां पर मिट्टी है, और यहां पर क्या होता है, बहुत ज्यादा बारिश होती है, तो क्या होगा, मिट्टी अच्छी है, वो पूरा डिस्ट्रिक्ट में क्या होगा, पानी सोख लेगा। ठीक है भाई, पानी सोख लिया, पानी जमीन के अंदर चला गया, कोई परेशानी नहीं, मस्ती से जिंदगी कट रहा है। लेकिन क्या हुआ, डी, डिफॉरेस्टेशन हुआ और धीरे धीरे सॉइल की क्वालिटी खराब हो गई, इरोजन होता गया और धीरे धीरे क्या होगा, डेजर्टिफिकेशन हो गया। यहां पर, यहां पर सॉइल की क्वालिटी अब खराब हो चुकी है। अब यहां पर पूरे डिस्ट्रिक्ट में बारिश होती है तो पानी जो है जमीन के अंदर नहीं जाता है, जमीन के ऊपर बहने लगता है और बहते बहते पूरे इलाके से पानी जो है एक इलाके में क्या होगा, आएगा और उस इलाके में बाढ़ आ जाएगा। समझ गए? तो यहां पर क्या हुआ, यहां पर एक प्रकार से अगर हम लोग डिफॉरेस्टेशन करते हैं तो उससे बाढ़ आने की भी समस्या आ जाती है। कहता है कि the other properties of the soil like nutrient content, texture etcetera also, also change because of deforestation. ये चीज तो मैंने शुरुआत में ही आपको समझा दिया कि जब यहां पर डिफॉरेस्टेशन हम लोग करते हैं तो सॉइल का न्यूट्रिएंट, सॉइल का जो कंटेंट है, सॉइल का टेक्सचर है, ये सब हमारा चेंज हो जाता है डिफॉरेस्टेशन की वजह से। ठीक है, आगे यहां पर देखें तो आगे क्या है भाई, आगे कहता है कि we have studied in class 7 that we get many product from, from forest, list these products, will we face shortage of these products if we continue cutting trees. बात है कि भाई देखो, हमें जंगल से बहुत चीजें मिलती हैं, अगर हमने जंगल काट दिए तो क्या ये चीजें हमें मिलेंगी? नहीं मिलेंगी। कहां से मिलेंगी? जंगल है ये नहीं है तो कहां से मिलेगा? ठीक है, सिंपल सी बात है। तो जंगल से हमें क्या मिलता है? अगर हम लोग कंपलसरी चीजों की बात करें तो भाई हमारे बहुत सारी दवाइयां जो होती हैं उनके लिए जो रॉ मटेरियल होता है वो जंगलों से आता है। बहुत सारे कैंसर की दवाइयां हैं जिनके लिए रॉ मटेरियल जंगल से आता है। और भी हमारे जो घर में फर्नीचर होते हैं उनके लिए जो लकड़ियां चाहिए होती हैं जंगलों से आती हैं। अगर ऐसे बात करें तो हमको जिंदा रहने के लिए जो ऑक्सीजन चाहिए वो भी एक प्रकार से हमें जंगल ही प्रोवाइड करते हैं। और भी बहुत तरीके के चीजें हमें यहां पर जंगलों से मिलते हैं। अब यहां पर हमारे सामने टॉपिक क्या है, टॉपिक नंबर 5.3 है conservation of forest and wild life. अब हम यहां पर फॉरेस्ट और वाइल्ड लाइफ का कंजर्वेशन कैसे होता है, कैसे किया जाता है, ये चीज देखने वाले हैं। तो यहां पर अगर हम लोग आगे देखें तो आगे हम देख पा रहे हैं कि जब पहेली और बूझो ये दोनों डिफॉरेस्टेशन के इफेक्ट को समझते हैं कि भाई डिफॉरेस्टेशन होने की वजह से कितना नुकसान होता है, तो ये सिंपली अपने प्रोफेसर अहमद से पूछते हैं कि भाई किस प्रकार से हम फॉरेस्ट और वाइल्ड लाइफ को प्रोटेक्ट कर सकते हैं, मतलब कि डिफॉरेस्टेशन को कैसे रोक सकते हैं या फिर हम एक प्रकार से फॉरेस्ट को, वाइल्ड लाइफ को कैसे प्रोटेक्ट कर सकते हैं। तो यहां पर क्या होता है, यहां पर प्रोफेसर अहमद जो हैं वो एक प्रकार से अपने आसपास जो चीजें हो रही हैं, सरकार जो चीजें कर रही हैं, उनको समझाने के लिए, दिखाने के लिए कि प्रोटेक्ट कैसे किया जाता है वाइल्ड लाइफ और फॉरेस्ट को, वो क्या करते हैं, एक विजिट प्लान करते हैं कि भाई चलो हम लोग क्या करते हैं, बायोस्फीयर रिजर्व में घूम करके आते हैं और वहां पर हम एक प्रकार से देखेंगे कि क्या होता है, कैसे होता है। तो यहां पर जो बच्चे हैं और वो उनके प्रोफेसर अहमद, ये जाते हैं घूमने पंचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व में। ठीक है भाई, पंचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व में जाते हैं घूमने। और यहां पर वो एक क्यों इसे चुनते हैं, चुनते इसीलिए हैं क्योंकि यहां पर बायोडाइवर्सिटी बहुत ज्यादा है। मतलब कि यहां पर बहुत विभिन्न प्रकार के जीव जंतु प्राणी यहां पर रहते हैं और यहां पर जो रहने वाले जीव जंतु हैं वो एक प्रकार से कैसे हैं, हिमालयन पीक्स पर रहने वाले जीव जंतु जैसे हैं और साथ में लोअर वेस्टर्न घाट में जैसा बायोडाइवर्सिटी है वैसा है यहां पर। अब इसका मतलब क्या हुआ? मतलब यहां पर यह है कि भाई देखो, जो हमारा पंचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व है उसमें बायोडाइवर्सिटी ज्यादा है। मतलब यह है कि यहां पर जो जानवर रह रहे हैं, जीव जंतु रह रहे हैं, उनमें वेरिएशन बहुत ज्यादा है, बहुत प्रकार के यहां पर जीव जंतु रहते हैं। तो बायोडाइवर्सिटी मतलब क्या, विभिन्न प्रकार के जो जीव जंतु रह रहे हैं उनकी बात हम लोग कर रहे हैं। अब यहां पर कहता है कि यहां का, यहां पर जो प्लांट्स और एनिमल्स हैं वो कैसे हैं, अपर हिमालयन पीक्स में जैसे पाए जाते हैं वैसे हैं, ठीक है, और साथ में लोअर वेस्टर्न घाट में जैसे पाए जाते हैं वैसे हैं। इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब यह हुआ कि यहां पर यानी कि पंचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व में जिस प्रकार के जानवर या फिर पेड़ पौधे पाए जा रहे हैं, ऐसे पेड़ पौधे और जानवर कहां पाए जाते हैं, हिमालयन पीक्स में। मतलब कि हिमालय के चोटियों के ऊपर थोड़ा सा हिमालय पर चढ़िएगा तो वहां पर जैसा पाया जाता है वैसा यहां पर पाया जाता है। और साथ में जो वेस्टर्न घाट है, जो वेस्टर्न घाट है मतलब क्या, मतलब यहां पर वेस्टर्न घाट आपको पता होगा, नहीं पता तो शॉर्ट में समझा देता हूं कि देखो भाई, ये हमारे भारत का नीचे वाला हिस्सा है, ठीक है, पेनिनसुलर रीजन है, ये आपका गुजरात हो गया इधर। तो यहां पर क्या होता है, यहां पर एक हमारे ये आपका हो गया अरेबियन सी, ये अरेबियन सी हो गया, ये हो गया बे ऑफ बंगाल हो गया, ठीक है, ठीक है, ये बे ऑफ बंगाल, बंगाल मैंने गलत लिखा है, उसको टेंशन मत लीजिए। तो यहां पर क्या है कि हमारे इस पूरे तटीय इलाके के पैरेलल में यहां पर एक आपका श्रृंखला चलता है, एक आपको पहाड़ चलता है, ये आपका कहलाता है, ये कहलाता है वेस्टर्न घाट।
और ये वाला होता है क्या, ईस्टर्न घाट। अब भाई जैसे पहाड़ होता है, पहाड़ का ऊंचे ऊपर का हिस्सा होगा, नीचे का हिस्सा होगा, और वैसे पहाड़ नहीं है, ये पूरा प्लेट प्लेटू रीजन है ये पूरा ऐसे। तो ये चीजें आप क्लास नाइन्थ में अच्छे तरीके से डिटेल में पढ़िएगा, ठीक है। यहां पर सिंपली समझ लीजिए कि जो वेस्टर्न घाट है उसके नीचे वाले हिस्से, नीचे वाले हिस्से कहने का मतलब क्या है भाई, जो चोटी है वो चोटे वाले हिस्से नहीं, नीचे वाले हिस्से में आपको जैसे यहां पर बायोडाइवर्सिटी मिलता है वैसा ही कहां मिलता है, पंचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व में मिलता है, ठीक है। अब यहां पर देखिए आगे बढ़ें तो आगे यहां पर क्या होता है, जब ये लोग वहां पहुंचते हैं तो वहां पर एक इंप्लॉई होते हैं माधव जी। माधव जी से प्रोफेसर अहमद बोलते हैं कि बच्चों को जरा बायोस्फीयर रिजर्व में घुमा दीजिए, बता दीजिए कि यहां पर क्या है, कैसे है, ये सारी चीजें, ठीक है। और यहां पर कौन-कौन से प्रिजर्विंग एरियाज हैं और किस प्रकार से वो बायोलॉजिकल जो डाइवर्सिटी है उसको प्रोटेक्ट करने में मदद करते हैं, ठीक है। अब यहां पर देखिए कि देखो हम लोग अगर देखें तो हम लोग फॉरेस्ट को या फिर वाइल्ड लाइफ को कैसे बचा सकते हैं, तो उसके कई तरीके के तरीके हो सकते हैं। पहला तो तरीका यह है कि हम लोग अपना पर्सनल एफर्ट लगाएं कि हम अपने खुद से जितना हो सके जानवरों को या फिर जंगल को नुकसान पहुंचाने से बचें, कि भाई हम लोग को जानवर को नुकसान नहीं पहुंचाना है, जंगल में कोई छेड़छाड़ नहीं करना है, तो एक प्रकार से हमारा प्रकृति का मदद होगा। इसके अलावा सोसाइटी लेवल पर भी कई सारे इनिशिएटिव चलाए जाते हैं, बहुत सारे एनजीओ होते हैं, बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशन होते हैं जो कि फॉरेस्ट को या फिर वाइल्ड लाइफ को प्रोटेक्ट करने का काम करते हैं। उनके अलावा सरकार भी अपने स्तर पर बहुत सारे स्टेप्स उठाती है। कौन-कौन से स्टेप उठाती है? जैसे सरकार बहुत सारे रूल्स एंड रेगुलेशन बनाती है कि भाई सरकार ने नियम बना दिया है कि आप जंगल में जाकर के पेड़ नहीं काट सकते हो, आपको जेल हो जाएगा। जंगल में जाकर के किसी जानवर को नहीं मार सकते हो, आपको जेल हो जाएगा। आप अगर किसी जंगल में जहां पर प्रोटेक्टेड एरिया है वहां पर आप एंटर करते हो तो आपको फाइन लगाया जाएगा। तो इस प्रकार के रूल्स एंड रेगुलेशन बनाती है। इसके साथ साथ सरकार जो है कुछ खास इलाके जहां पर बहुत ही आपको सेंसिटिव जोन है, जहां पर बायोडाइवर्सिटी बहुत सेंसिटिव है, वहां पर प्रोटेक्शन के लिए सरकार क्या करती है, वहां पर स्पेशल प्रोटेक्शन एक प्रकार से एरियाज डिक्लेयर करती है कि भाई यहां पर आपको नहीं जाना है, यहां पर बहुत बायोडाइवर्सिटी है, इस इलाके में जाकर के आप लकड़ियां नहीं चुन सकते हैं, पेड़ नहीं काट सकते हैं, जानवरों को नहीं मार सकते हैं। तो इस प्रकार से सरकार भी बहुत सारे एफर्ट लगाती है। अब जैसे यहां पर अगर हम लोग देखें तो यहां पर कहता है कि to protect our flora and fauna and their habitats, protected areas called wildlife sanctuary, national park and biosphere reserve have been earmarked.
मतलब क्या, हमारे देश में जो फ्लोरा है, जो फौना है, इनको प्रोटेक्ट करने के लिए हमारे देश में कई तरीके के प्रोटेक्टेड एरियाज डिक्लेयर किए गए हैं, जैसे कि wild life sanctuary, national park, biosphere reserve, ताकि एक प्रकार से उस इलाके में रहने वाले जीव जंतुओं को प्रोटेक्ट किया जा सके। अब भाई देखो, यहां पर जिन इलाकों को डिक्लेयर किया है, जहां पर भी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी होता है, नेशनल पार्क होता है, बायोस्फीयर रिजर्व होता है, इसमें जनरली ये चीज होता है कि वहां पर कल्टीवेशन, प्लांटेशन, ग्रेजिंग, पेड़ को काटना, हंटिंग करना, पोचिंग करना, ये सब चीजें प्रोहिबिटेड हैं। बहुत सारे इलाके तो ऐसे हैं जहां पर आपको एंट्री भी अलाउड नहीं है, जहां पर आपको जाना भी नहीं है। समझ गए? तो ये क्या होते हैं, इनको शॉर्ट में समझते हैं, फिर आगे हम पढ़ेंगे। वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की बात करें तो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी एक प्रकार का प्रोटेक्टेड एरिया होता है और ये मेनली होता है animals के लिए। मतलब कि जिस इलाके में जिस इलाके में animals कुछ खास प्रकार के हैं, जिनके ऊपर या तो खतरा है या फिर उनके हैबिटेट, उनके घर को बचाने के बचाना जरूरी है, तो वहां पर सरकार वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बना देती है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी डिक्लेयर कर देती है। तो यहां पर क्या होता है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में animals को प्रोटेक्ट किया जाता है। और animals में भी हो सकता है कि सरकार कुछ खास animals की बात कर रही हो, जैसे कि कई सारे आपको बर्ड सेंचुरी मिलेंगे। तो बर्ड सेंचुरी का टारगेट क्या है भाई, बर्ड्स को बचाना है। उसी प्रकार से कई सारे आपको दूसरे प्रकार के सेंचुरीज मिलेंगे जहां पर कुछ खास प्रकार के ऑर्गेनिज्म को बचाने की बात करती है सरकार, ठीक है। और यहां पर क्या किया जाता है, यहां पर आपको ये डिक्लेयर या फिर एक प्रकार से कोशिश किया जाता है कि यहां पर जो animals हैं उनको किसी भी प्रकार से डिस्टर्बेंस ना हो और साथ में उनको हैबिटेट का भी किसी भी प्रकार का डिस्टर्बेंस ना हो, ठीक है। इसके बाद नेशनल पार्क की बात करते हैं तो नेशनल पार्क जो होते हैं वो एक प्रकार से हम कह सकते हैं कि सबसे प्रोटेक्टेड एरियाज होते हैं जहां पर आपको वाइल्ड लाइफ और साथ साथ जो फ्लोरा फौना है सबको प्रोटेक्ट करने की बात की जाती है। और यहां पर आपको एक प्रकार से एंट्री भी बहुत लिमिटेड होती है, यहां पर बहुत मुश्किल से एंट्री होती है। और साथ में यहां पर अगर हम लोग देखें तो यहां पर आपको जनरली एंट्री अलाउड नहीं होती है, बहुत स्पेशल कंडीशन में अलाउड होती है, स्पेशल कंडीशन में आप जा सकते हैं। महा मतलब मेन बात यहां पर यह है कि नेशनल पार्क में आप अगर जाएंगे तो वहां पर जानवरों पर भी टारगेट किया जाता है, वहां पर फ्लोरा जो आपके प्लांट्स हैं उनको भी टारगेट किया जाता है। और यहां पर कोशिश किया जाता है कि जो वेरिएशन है ऑर्गेनिज्म का, उस वेरिएशन को बना करके रखा जाए, उसमें किसी भी प्रकार का परेशानी ना हो। इसके बाद आता है हमारा बायोस्फीयर रिजर्व। अब देखिए बायोस्फीयर रिजर्व जो होता है वो जनरली नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी से बहुत बड़ा होता है। अब देखिए ये एक प्रकार से ऐसे एरियाज होते हैं जहां पर आपको जो ऑर्गेनिजम्स हैं उनको बचाना है, प्लांट्स हैं उनको बचाना है, इसके साथ साथ यहां पर जो लोग रहते हैं उनके कल्चर को भी बचाने की कोशिश की जाती है। मतलब ये ऐसे इलाके होते हैं, ये ऐसे इलाके डिक्लेयर किए जाते हैं जहां पर वाइल्ड लाइफ भी कंजर्व किया जाएगा, प्लांट और एनिमल रिसोर्सेज भी कंजर्व किए जाएंगे, और साथ साथ यहां पर जो ट्राइबल लिविंग है या फिर जो ट्रेडिशनल लिविंग है उसको भी प्रोटेक्ट किया जाएगा। और साथ में यहां पर अगर आप देखें तो बायोस्फीयर रिजर्व इतना बड़ा होता है कि कई बार इसके अंदर नेशनल पार्क होता है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी होता है, समझ गए। तो यहां पर अगर हम लोग देखें तो जो बायोस्फीयर रिजर्व है उसमें कई जोन्स बनाए गए होते हैं कि किसी इलाके में आदमी लोग जा सकते हैं, किसी इलाके में नहीं जा सकते हैं, कोई एरिया प्रोटेक्टेड है, कोई एरिया फ्रीली मूवमेंट के लिए अलाउड है। तो कई तरीके की चीजें यहां पर होती हैं, इतने ज्यादा डिटेल में आपको यहां पर नहीं बताया गया है। अगर हम यहां पर आगे बढ़ें तो यहां पर अगर हम देखें तो यही चीज जो मैं शुरू इस पॉइंट को बताने से पहले पढ़ा रहा था वही है कि भाई सरकारी एजेंसीज भी फॉरेस्ट और एनिमल्स का ख्याल रखती हैं, सरकार रूल्स रेगुलेशन मेथड पॉलिसी वगैरह बताती है ताकि किस प्रकार से एनिमल्स को प्रोटेक्ट किया जाए। Wild life sanctuary, national park, biosphere reserve वगैरह बनाती है। ये ऐसे प्रोटेक्टेड एरियाज होते हैं ताकि प्लांट और एनिमल को प्रोटेक्ट किया जा सके, मतलब जिस इन इलाकों में रहने वाले प्लांट और एनिमल को प्रोटेक्ट किया जा सके, ठीक है। तो एक्टिविटी आपके लिए है कि national park, wild life sanctuary, biosphere reserve अपने डिस्ट्रिक्ट, स्टेट, कंट्री में आप पता कीजिए कितने हैं। भाई कंट्री में तो सब कोई के लिए सेम हो जाएगा, अपने डिस्ट्रिक्ट और स्टेट में पता कीजिए कि भाई कितने हैं। इसके बाद यहां पर टेबल दिया गया है, इसमें आप भर सकते हैं। <coughs> अब ये देखिए, ये किस चीज का मैप दिया गया है, ये मैप दिया गया है पंचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व का, जिस बायोस्फीयर रिजर्व के बारे में हमने पढ़ा कि जहां पर पहेली और बूझो जा रहे हैं। तो यहां पर आप देखिए जो पंचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व है ये कई सारे जोन्स में बांटा हुआ है। यहां पर एक तरफ इसी बायोस्फीयर रिजर्व में पंचमढ़ी सेंचुरी है, फिर इसके साथ ही यहां पर देखें तो सतपुरा नेशनल पार्क है, इसके साथ ही बोरी सेंचुरी है, फिर यहां पर देखें तो तवा रिजर्वायर है, यहां पर अगर आप देखें तो और भी चीजें हैं। तो यहां पर आप ये चीज समझिए सिंपली कि बायोस्फीयर रिजर्व बहुत बड़ा इलाका होता है जिसको कई जोन्स में बांट दिया जाता है, और हो सकता है बायोस्फीयर रिजर्व के अंदर आपको नेशनल पार्क भी मिल जाए और उसके अंदर सेंचुरी वगैरह भी मिल जाए, ठीक है। अब यहां पर बायोस्फीयर रिजर्व की ही बात कर रहा है, कह रहा है कि children along with professor Ahmad and Madhav ji enter the biosphere reserve area. Madhav ji explain that biosphere reserve are the area meant for conservation of biodiversity.
भाई देखो यहाँ पर बायोडाइवर्सिटी बचाने की बात हो रही है। बायो, बायोडाइवर्सिटी का सिंपल मतलब क्या हुआ? मतलब किसी खास इलाके में जो जानवरों का या फिर प्लांट्स का जो वेरिएशन है, बहुत विभिन्न प्रकार के जो जीव जंतु रह रहे हैं, तो ये जो वेरिएशन है ना, इसी को हम लोग बायोडाइवर्सिटी बोल रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर बायोस्फीयर, बायोस्फीयर का भी तो मतलब एक प्रकार से जानना जरूरी है। ये तो आपने पढ़ा होगा बायोस्फीयर के बारे में, क्लास सेवेंथ में पढ़ा होगा। बायोस्फीयर मतलब क्या? बायोस्फीयर, लिथोस्फीयर, हाइड्रोस्फीयर, ये पढ़ा है ना। तो बायोस्फीयर एक प्रकार से वो हिस्सा हो गया जहाँ पर तीनों मिलते हैं, जहाँ पर एनिमल्स या फिर लाइफ सर्वाइव कर सकता है, ठीक है। तो ये चीज तो आप पढ़ चुके हैं, उसी बायोस्फीयर सबसे बायोस्फीयर रिजर्व आ चुका है, ठीक है। आगे कहता है कि as you are aware that biodiversity is the variety of plants, animal and micro organism generally found in area. तो यहाँ पर बायोडाइवर्सिटी क्या होता है भाई, ये बताया गया है, ये तो आपको पहले से ही पता है। Variety of plants, animals and micro organism, micro organism generally found in an area, ठीक है। ये चीज तो आपको पहले से पता होगी। इसके बाद क्या है भाई, इसके बाद कहता है कि the biosphere reserve help to maintain the biodiversity and culture of that, that area. मैंने आपको बोला ना कि भाई बायोस्फीयर रिजर्व जो होता है वहाँ पर ट्रेडिशनल लिविंग के ऊपर भी ध्यान दिया जाता है कि भाई पहले के जमाने में जो लोग रहा करते थे वो एक प्रकार से जंगलों का रिस्पेक्ट करते थे, जंगलों का सम्मान किया करते थे, और जो वहाँ पर रहने वाले जीव जंतु हैं उनके साथ एक प्रकार सा कोई को एग्जिस्टेंस बना कर रहते थे कि भाई मैं भी रहूँगा तुम भी रहो। तो उस चीज को यहाँ पर जो सरकार होती है वो प्रमोट करती है, और साथ में यहाँ पर अगर हम लोग देखें तो उसको सरकार बढ़ावा भी देती है। कहता है कि अब बायोस्फीयर रिजर्व में also contain other protected areas in it. The Pachmarhi biosphere reserve consist of one national park name Satpura and two wild life sanctuary named Bori and Pachmarhi. वही बात है, मैंने पहले बताया कि जो बायोस्फीयर रिजर्व होता है वो बहुत ही बड़ा होता है, और हो सकता है कि बायोस्फीयर रिजर्व के अंदर दूसरे प्रोटेक्टेड एरियाज हो, या तो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हो, या फिर नेशनल पार्क हो, या फिर दोनों भी हो सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर अगर हम लोग देखें तो आगे यहाँ पर क्या है, ये तो आप मैप मैंने आपको दिखा दिया। इसके बाद यहाँ पर क्या है, एक्टिविटी है। एक्टिविटी में क्या बोलता है, list the factor disturbing the biodiversity in your area. Some of this factor and human activity may may disturb the biodiversity unknowingly, ठीक है। आपके इलाके में क्या-क्या फैक्टर्स हैं जो कि बायोडाइवर्सिटी को अफेक्ट कर रहे हैं, इसका एक लिस्ट बनाना है जो कि आप खुद से बनाएँगे, ठीक है।
आगे यहां पर देखें तो आगे हमारे सामने टॉपिक क्या है, फ्लोरा एंड फौना। तो भाई फ्लोरा एंड फौना कई बार शब्द आया है, तो यहां पर इसको जरा सा शॉर्ट में हम लोग समझ लेते हैं। फ्लोरा का सिंपली मतलब होता है किसी खास इलाके में पाए जाने वाले जो प्लांट्स हैं उनकी हम बात कर रहे हैं, समझ गए। तो जैसे मैं बोलता हूं कि भाई मेरे मोहल्ले का फ्लोरा बहुत सुंदर है, तो यहां पर फ्लोरा का मतलब क्या हुआ, मेरे मोहल्ले में जो यहां पर पाए जा रहे हैं प्लांट्स उनकी मैं बात कर रहा हूं। अब यहां पर फौना मतलब क्या, मतलब animals की बात हो रही है। मतलब यहां पर मेरे मोहल्ले में बोलता हूं कि फौना बहुत वेरिएशन है, बहुत ज्यादा फौना है, तो मतलब यहां पर जो animals है ना उनको मैं बोल रहा हूं, उनकी मैं बात कर रहा हूं, ठीक है। मैं शॉर्ट में समझा रहा था, इसको अच्छे से समझते हैं। कहता है कि as the children walk around the biosphere reserve they appreciate they appreciate the green wealth of the forest. They are very happy to see tall teak trees and animals inside the forest. बहुत अच्छे अच्छे पेड़ उनको दिख रहे थे, बड़े बड़े पेड़ दिख रहे थे, बहुत सारे आपको वेरिएशन उनको दिख रहे थे। Suddenly Paheli finds a rabbit and wants to catch it. She starts running after it. Professor Ahmed stops her. He explain that animals are comfortable and happy in their own habitat. We should not disturb them. Madhav ji explain that some of animals and plants typically belong to a particular area. The plants and animals found in a particular area are termed flora and fauna respectively of that area. ठीक है, तो यहां पर क्या है भाई, यहां पर किसी पार्टिकुलर एरिया में the plants and animals found in a particular area are termed flora and fauna respectively of that area. Flora मतलब क्या, हम लोग प्लांट्स की बात कर रहे हैं। फौना मतलब क्या, हम लोग animals की बात कर रहे हैं। मतलब यहां पर यह है कि किसी खास इलाके में जो प्लांट्स हैं उनकी बात हम लोग करेंगे तो क्या बोलेंगे, फ्लोरा बोलेंगे। ठीक है, जैसे मैं बोलूंगा मेरे डिस्ट्रिक्ट में फ्लोरा बहुत अच्छा है, मतलब क्या, मेरे डिस्ट्रिक्ट में जो प्लांट्स हैं उन सभी प्लांट्स को मैं बोल रहा हूं, जितने भी प्लांट्स हैं, जितने भी उनमें वेरिएशन है, तरह तरह के जो प्लांट्स हैं, सबके लिए सबको मिला करके एक वर्ड मैंने बोला फ्लोरा। अब मैं बोलूंगा कि मेरे डिस्ट्रिक्ट में फौना बहुत अच्छा है, फौना में वेरिएशन बहुत है, तो फौना मतलब क्या, सारे animals की हम लोग बात कर ले रहे हैं। ठीक है, तो यहां पर अगर हम लोग देखें तो फ्लोरा और फौना की बात यहां पर हो गई कि फ्लोरा मतलब प्लांट्स की हम लोग बात कर रहे हैं, जितने भी different type of variation of plants हैं, और साथ में फौना मतलब कि जितने भी डिफरेंट टाइप ऑफ animals हैं, वेरिएशन ऑफ animals हैं, उन सब की बात यहां पर हम लोग कर ले रहे हैं। अब यहां पर एक और बात बोला गया है कि बहुत सारे ऐसे आपको जीव जंतु होते हैं जो कि किसी खास इलाके में ही पाए जाते हैं, वो दूसरे जगहों पर नहीं पाए जाते हैं, तो उसकी बात अभी हम लोग आगे करने वाले हैं। ठीक है, तो यहां पर आप लोग देखें तो यहां पर देखिए ये आपको कुछ एग्जाम्पल दिया गया है कि देखिए साल, टीक, मैंगो, जामुन, सिल्वर फर्न, अर्जुन, ये सब क्या है? ये कुछ फ्लोरा के एग्जाम्पल हैं। ये फ्लोरा है, are the flora. And chinkara, blue bull, bull, barking deer, chital, leopard, wild dog, wolf are example of fauna of Pachmarhi biosphere reserve. मतलब क्या, यहां पर देखिए कुछ आपको प्लांट्स के नाम बताए गए जो कि पचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व में पाए जाते हैं। कुछ आपको यहां पर animals के नाम बताए गए जो कि पचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व में प-, प-, पाए जाते हैं। तो ये क्या हुए? ये फ्लोरा हुए पचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व के, और ये क्या हुए? फौना हुए पचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व के, ठीक है। अब यहां पर उन सब का तस्वीर आपको दिया गया है, आप अगर पढ़ना चाहें, देखना चाहें तो अपने बुक में देख सकते हैं। जैसे ये वाला वाइल्ड डॉग है, ये वाला आपको चीतल है, ये आपका वुल्फ है, ये लियोपार्ड है, ये आपको फर्न है, ये जामुन का ट्री है, ठीक है। तो ये सब चीजें आप देख सकते हैं। अब यहां पर आगे हमारे सामने शब्द आता है एंडेमिक स्पीसीज। ये टॉपिक भी और एक टर्म भी है, ठीक है। तो एंडेमिक स्पीसीज कहने का मतलब क्या हुआ, आइए समझते हैं। कहता है कि soon the group quietly enters the deep forest. Children are surprised to see a very big squirrel. बच्चे जो हैं वहां पहुंचते हैं तो देखते हैं कि एक बहुत बड़ा स्क्वायरल, जायंट स्क्वायरल, ठीक है। तो यहां पर कहता है कि this squirrel has a big fluffy tail. They are very curious to know about it. Madhavji tells them that this is known as the giant squirrel and is endemic to this area. ये जो जायंट स्क्वायरल इन्होंने देखा, बहुत बड़ा स्क्वायरल देखा जिसका फ्लफी टेल है, तो इसको देखकर बच्चे चौंक गए, बोले कि ये क्या है। तो इन्होंने कहा, माधव जी ने कहा कि देखो बच्चों, ये जो यहां पर हमारे, हमारा जो इलाका है, यहां पर एक खास प्रकार का हमारा स्क्वायरल पाया जाता है जिसको कि जायंट स्क्वायरल बोला जाता है, और ये इस इलाके का एंडेमिक स्पीसीज है। एंडेमिक स्पीसीज कहने का मतलब क्या हुआ कि ये जो स्क्वायरल है ये सिर्फ और सिर्फ यहीं पर पाया जाता है और दुनिया में कहीं नहीं पाया जाता, ठीक है। तो यहां पर यही चीज कहता है कि endemic species are those species of plants and animal which are found exclusively in particular area. मतलब कि वो किसी खास इलाके में ही पाए जाते हैं और दुनिया में कहीं नहीं पाए जाते। तो वैसे प्रजाति को हम लोग क्या बोलेंगे, वैसे स्पीसीज को क्या बोलेंगे, एंडेमिक स्पीसीज, ठीक है। जैसे यहां पर जायंट स्क्वायरल है जो कि कहां पाया जा रहा है, पचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व में, और कहीं दुनिया में नहीं मिलेगा। वो कहां मिलेगा, पचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व में। तो ये जायंट स्क्वायरल क्या है, एक एंडेमिक स्पीसीज है पचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व का, ठीक है।
इसके बाद कहता है कि they are not naturally found anywhere else. मतलब देखो बात सिंपली क्या लिख रहा है कि नॉट नेचुरली फाउंड, कि भाई अपने आप नहीं मिलेगा। अब हो सकता है कि मैं क्या करूँ, पचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व में जाऊँ, वहाँ से जायंट स्क्वायरल को पकड़ लूँ और ले जाकर के अमेरिका में छोड़ दूँ, तो फिर बोलूँगा अमेरिका में मिलता है, मिलता है अमेरिका में। ऐसे नहीं, नेचुरली कहीं नहीं मिलता है। अगर वो कहीं आर्टिफिशियली पहुँचा दे तो बात अलग है, नेचुरली कहीं नहीं मिलता है। कहता है कि a particular type of animal और plant may be endemic to a zone, a state और अ कंट्री। अब यहाँ पर बात कहता है कि देखो हम जब एंडेमिक स्पीसीज की बात कर रहे हैं तो जरूरी नहीं है कि वो किसी छोटे से इलाके के हम लोग बात करें। मतलब यहाँ पर यह है कि जैसे जायंट स्क्विरल के बारे में हमने कहा कि वो कहाँ पाया जाता है, पचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व में पाया जाता है, ठीक है। लेकिन कुछ आपको ऐसे प्रजाति हो सकते हैं जो कि एक राज्य में पाए जाएँ। जैसे हम लोग अगर देखें तो मान लो कि कोई प्रजाति है, जैसे घड़ियाल आपने सुना होगा, घड़ियाल, ठीक है, जो मगरमच्छ होता है, इंडियन, जो इंडियन मगरमच्छ है घड़ियाल, वो कहाँ पाया जाता है? वो इंडिया में पाया जाता है, इंडिया में के अलग-अलग इलाके में मिलता है। लेकिन वो इंडिया के बाहर चाइना में नहीं मिलता है, चाइना के अलावा वो जाकर के अमेरिका में नहीं मिलेगा, वो कहाँ मिलेगा? इंडिया में मिलेगा। तो वो क्या है, इंडिया का एंडेमिक स्पीसीज है। उसी प्रकार से कोई प्रजाति हो सकता है जो कि किसी एक राज्य में मिलता हो, राज्य के अलग-अलग इलाके में मिलता हो, लेकिन राज्य के बाहर दूसरे इलाके में नहीं मिलता हो। कोई स्पीसीज होगा कि जो कि एक खास डिस्ट्रिक्ट पर ही मिलता है, एक डिस्ट्रिक्ट में मिलता है, तो वो उस डिस्ट्रिक्ट का एंडेमिक स्पीसीज हो गया। तो जोन आपके बड़े छोटे हो सकते हैं, एंडेमिक स्पीसीज का मतलब वही रहेगा, ठीक है। अब यहाँ पर आगे माधव जी जो हैं बच्चों को साल दिखाते हैं, वाइल्ड मैंगो दिखाते हैं। ये आपके दो एग्जाम्पल हैं किस चीज के, एंडेमिक फ्लोरा के, पचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व के, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए तो ये आपका वाइल्ड मैंगो है और साल ट्री तो बड़ा सा साल ट्री होता है। और यहाँ पर आपको एक सेकेंड, जायंट स्क्विरल का तस्वीर है। जायंट स्क्विरल का तस्वीर जरा सा मैं दिखा दूँ तो कुछ खास है नहीं, सिंपल सी है। आप यहाँ पर देख सकते हैं, इसका देख सकते हैं जो पूंछ है वो क्या है, बहुत ही बड़ा है, लंबा है, ठीक है। अब स्पीसीज क्या है भाई, वैसे देखिए स्पीसीज के बारे में आपको अभी उतना डिटेल में पढ़ना नहीं है, आगे की क्लासेस में जाइएगा तो अच्छे से समझिएगा। यहाँ पर शॉर्ट में समझाया गया है कि स्पीसीज क्या है, एक प्रकार का ग्रुप ऑफ पॉपुलेशन है which are capable of interbreeding. मतलब क्या, मतलब कि एक ग्रुप ऑफ पॉपुलेशन, एक समूह, किसी ऑर्गेनिज्म का एक ऐसा ग्रुप जो कि आपस में इंटरब्रीड कर सकता है। मतलब यहाँ पर अगर हम लोग देखें, जैसे हम लोग इंसान हैं, तो इंसान माता पिता बनकर के एक बच्चा पैदा कर सकते हैं। उसी प्रकार से एक कुत्ता, एक कुतिया बच्चा पैदा कर सकते हैं। उसी प्रकार से जो यहाँ पर दूसरे और भी ऑर्गेनिज्म हैं जो कि आपस में इंटरब्रीड करके एक संतान को जन्म दे सकते हैं, वो क्या होता है, वो ग्रुप एक स्पीसीज होता है। जैसे कि हम लोग यहाँ पर देखें, हम लोगों का ह्यूमन क्या है, एक स्पीसीज है। इसी प्रकार से डॉग क्या है, स्पीसीज है। इसी प्रकार से अगर हम लोग देखें तो लायन क्या है, एक स्पीसीज है। तो ये सब क्या है, स्पीसीज है। ये इन ये ह्यूमंस का एक ग्रुप है जो कि आपस में इंटरब्रीड कर सकता है, डॉग्स का एक ग्रुप है जो कि आपस में इंटरब्रीड कर सकता है, लायंस का एक ग्रुप है जो कि आपस में इंटरब्रीड कर सकता है। तो ये आपको एक ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिज्म होता है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें तो इसको डिटेल में आप लोग आगे पढ़िएगा आगे की क्लासेस में, तब आपको अच्छे से समझ में आएगा कि यहाँ पर इसके कहने का मतलब क्या है। अभी शॉर्ट में आपको इतना अच्छा तरीके से नहीं समझ में आएगा। यही सिंपली यह पर यही चीज लिखा गया है। This means that the members of a species can reproduce fertile offspring only with the member of their own species and not with member of other species. अब यहाँ पर देखिए एक कंडीशन है जो कि बताया गया है, मुझे बता देना चाहिए कि देखिए भाई यहाँ पर कहता है कि जो यहाँ पर संतान में जन्म लेगा, मतलब इंटरब्रीडिंग के बाद जो संतान ले, जन्म लेगा वो फर्टाइल होना चाहिए। फर्टाइल होने का मतलब क्या हुआ, मतलब कि वो भी बच्चे को जन्म देने के लायक होना चाहिए। इसका एक एग्जाम्पल है, आपने खच्चर नाम सुना है, खच्चर। तो खच्चर एक प्रकार का जीव होता है जो कि आपको हॉर्स और डोंकी के इंटरब्रीडिंग से जन्म लेता है। लेकिन क्योंकि ये दोनों अलग-अलग स्पीसीज हैं, जो हमारा हॉर्स है और डॉग है और डोंकी है, ये दोनों अलग स्पीसीज हैं। ये जब इंटरब्रीड करते हैं तो जो बच्चा जन्म लेता है उसको हम लोग ना तो डॉग, ना तो डोंकी बोलते हैं ना तो हॉर्स बोलते हैं, वो क्या है, खच्चर है। लेकिन वो जो खच्चर है वो क्या है, इनफर्टाइल है। वो बच्चे जन्म नहीं दे, नहीं दे सकता, वो अपना जनरेशन आगे नहीं बढ़ा सकता है। समझ गए? तो यहाँ पर यही बात है कि जो बच्चा जन्म लेना चाहिए वो क्या हो, एक प्रकार का फर्टाइल हो, ठीक है। और एक और चीज, जो स्पीसीज के मेंबर्स होते हैं उन सब में कॉमन कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं। जैसे इंसानों को देख लो, सब इंसान तुमको एक जैसे दिखेंगे, भले ही थोड़ा बड़ा कलर वगैरह तुमको डिफरेंस मिलेगा, लेकिन सबके यहाँ पर 10 उंगलियाँ होती हैं, सर होता है, पैर होता है, शरीर इस प्रकार का होता है, चेहरा ऐसा होता है, सब एक जैसे होते हैं। सारे कुत्ते तुमको एक जैसे दिखेंगे, भले उनके कलर वगैरह में तुमको डिफरेंस मिलेगा, लेकिन सारे कुत्ते का जो फीचर होता है एक जैसा होता है, सारे लायंस एक जैसे होते हैं। तो थोड़ा मोड़ा डिफरेंस को छोड़ दे तो ज्यादा डिफरेंस होता नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पर आगे बढ़े तो आगे हमारे सामने क्या आ गया, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आ गया। वाइल्ड लाइफ सेंचुरी मतलब क्या, यहाँ पर अब हमारा अगला प्रकार का प्रोटेक्टेड जोन आ गया।
तो देखिए बच्चे जो हैं वो घूम रहे हैं, घूमते घूमते वो एक इलाके में पहुंचते हैं, वहां पर उनको बोर्ड देखने को मिलता है Pachmarhi wildlife sanctuary. Wildlife sanctuary क्या है अब ये समझते हैं। तो कहता है कि professor Ahmad explains that killing, poaching और capturing animal in general is strictly prohibited and punishable by law in all such places. Wildlife sanctuaries like reserve forest provide protection and suitable living condition to wild animals. Simply बात मैंने आपको पहले ही बोला था, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज जो होते हैं वो animals को टारगेट करके बनाए जाते हैं कि animals का प्रोटेक्शन हो, animals का जो हैबिटेट है, घर है, उसमें किसी भी प्रकार का इंटरवेंशन ना हो, वो नेचुरली जैसे रहते हैं वो नेचुरली वैसे ही रह सकें, उसमें किसी भी प्रकार का छेड़छाड़ ना हो। इसके साथ साथ जो यहां पर प्रोफेसर अहमद हैं वो बच्चों को यह भी बताते हैं कि यहां पर जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज में लोग रहते हैं उनको कुछ एक्टिविटीज करने की अलाउड होती है। मतलब कि वो या तो ग्रेजिंग अपने जानवरों को करा सकते हैं, या तो जंगलों से वो लकड़ियां चुन सकते हैं, या फिर एक प्रकार से मेडिकल मेडिसिनल प्लांट ले सकते हैं, फायरवुड ले सकते हैं। ये सब उनको थोड़ा छूट दिया जाता है वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में, और ये थोड़ी छूट होती है। क्यों? क्योंकि wild life sanctuary mainly target करके किसको बनाया जाता है? Animals को, और उनके हैबिटेट को टारगेट करके बनाया जाता है कि हमें animals को प्रोटेक्ट करना है, उनके हैबिटेट को प्रोटेक्ट करना है। ठीक है, अब यहां पर आगे बढ़े तो आगे हमारे सामने क्या है, कहता है कि some of the threatened wild animal like black buck, white eyed buck, इसके अलावा elephant, golden cat, pink headed duck, gharial, marsh crocodile, python, rhinoceros etcetera are protected and preserved in our wildlife sanctuaries. इनको कहां पर प्रोटेक्ट किया जाता है? इनको प्रोटेक्ट किया जाता है वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज में। मतलब कि जिस भी इलाके में ये जानवर पाए जाते हैं उस इलाके को वाइल्ड लाइफ सेंचुरी डिक्लेयर कर दिया जाता है, ताकि इनके घर को बचाया जा सके, इनको बचाया जा सके और इनकी जिंदगी में किसी न किसी, किसी भी प्रकार की छेड़छाड़ ना हो। अब यहां पर कहता है कि Indian sanctuaries have unique landscapes, broad level forest, mountain forest and bush land in deltas of big, big river. मतलब कि वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कई इलाकों में हो सकता है, नॉर्मल प्लेन सरफेस पर भी हो सकता है, कई बार पहाड़ों पर भी डिक्लेयर कर दिया जाता है, कई बार आपको दलदली जमीन पर भी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी डिक्लेयर कर दिया जाता है। ठीक है, अब यहां पर आगे बात करता है कि देखो भैया इतना करने से भी फायदा नहीं है। फायदा इसलिए नहीं है क्योंकि प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट में भी जो जानवर हैं वो सेफ नहीं है, क्योंकि इस इलाके में या फिर आसपास के इलाके में जो लोग रहते हैं वो इन इलाकों को इंक्रोच कर रहे हैं, इस इलाके को कब्जा कर रहे हैं और साथ में डिस्ट्रॉय कर रहे हैं। इसके साथ साथ यहां पर बहुत सारे जानवरों का पोचिंग भी, इलीगल पोचिंग भी होता है। पोचिंग कहने का मतलब है कि एक तरीके से जानवरों को मारना ताकि उनसे कुछ वैल्यूएबल चीजें हम लोग प्राप्त कर सके। ठीक है, तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें तो आगे कहता है कि children are reminded of their visit to the zoo, they recall that zoos are also places where animals receive protection. अब यहाँ पर सवाल यही है कि भैया देखो, जू में जब जानवर प्रोटेक्टेड हैं, अच्छे से ख्याल रखा जाता है जानवरों को, तो फिर इतना बड़ा बड़ा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बनाने का क्या जरूरत है? तो भाई इसका आंसर यहाँ पर यह है कि जू जो है और हमारा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, इसमें बहुत बड़ा डिफरेंस है। क्या डिफरेंस है? सिंपल सा डिफरेंस है कि जो जू है वो जानवरों का नेचुरल घर नहीं है, उनको जबरदस्ती वहाँ पर हमने कैद करके रखा है एक आर्टिफिशियल घर में। लेकिन जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी होते हैं वहाँ पर जो जानवर रहते हैं वो अपने जिंदगी को अपने तरीके से जीते हैं, अपने नेचुरल घर में जीते हैं, किसी प्रकार का उनको आर्टिफिशियल लाइफ नहीं दिया जाता है। वो अपना जा, अपना खाना खुद से खाते हैं, अपना शिकार खुद से करते हैं, अपना जहाँ रहने का मन है, जहाँ सोने का मन है, जहाँ खाने का मन है, वैसे वो जीते हैं। किसी भी प्रकार का उनके जिंदगी में छेड़छाड़ नहीं होता है। लेकिन अगर कोई जानवर जू में है तो उसको छोटे से जेल में एक प्रकार से कैद कर दिया जाता है, वहीं पर उनको रखा जाता है, उन वहीं पर उनको खाना वाना दिया जाता है। ठीक है, इसके बाद आगे बढ़ें तो आगे हमारे सामने क्या है, नेशनल पार्क। नेशनल पार्क की बात कर लेते हैं। नेशनल पार्क बच्चे घूमते घूमते सतपुरा नेशनल पार्क के पास पहुँच गए। अब यहाँ पर जो बच्चे हैं ये यहाँ जाने के लिए तत्पर थे कि भाई चलो हम लोग क्या करते हैं, सतपुरा नेशनल पार्क घूम करके आते हैं, ये घूमने आए हैं तो यहाँ भी घूमेंगे। तो यहाँ पर बताया जाता है माधव जी द्वारा कि देखो यहाँ पर ये जो रिजर्व हैं ये बहुत लार्ज हैं, डाइवर्स हैं, और यहाँ पर क्या करना है, मेन टारगेट क्या है नेशनल पार्क का, यहाँ पर टारगेट है इकोसिस्टम को प्रोटेक्ट करना। इकोसिस्टम को प्रोटेक्ट करना टारगेट होता है नेशनल पार्क का। नेशनल पार्क के बारे में सिंपली बता दूँ कि नेशनल पार्क जहाँ पर भी होता है वहाँ किसी एक खास स्पीसीज को टारगेट नहीं किया जाता, वहाँ पर सभी प्रकार के जितने भी स्पीसीज पाए जाते हैं उन सबको प्रोटेक्ट किया जाता है। मतलब कि नेशनल पार्क में हम लोग एनिमल्स को भी प्रोटेक्ट करते हैं, साथ-साथ वहाँ पर प्लांट्स को भी प्रोटेक्ट करते हैं, और साथ-साथ वहाँ पर इनको एक प्रकार से जो वेरिएशन है, मतलब कि मान लो कि यहाँ पर नेश-, किसी नेशनल पार्क में 100 प्रकार के जीव जंतु पाए जाते हैं, प्लांट्स और एनिमल मिला करके, तो हमेशा कोशिश होती है कि सभी 100 प्रकार के जो यहाँ पर जीव जंतु हैं उनको प्रोटेक्ट किया जाए, को किसी के साथ किसी भी प्रकार का कोई गड़बड़ ना हो, कोई गायब ना हो यहाँ से। ठीक है, कहता है कि they preserve flora, fauna, landscape and historic objects of an area. Satpura National Park is the first forest reserve, first reserve forest of India. The finest Indian teak is found in this forest. There are more than 100 national park in India. मतलब यहाँ पर क्या है भाई, यहाँ पर क्या किया जाता है नेशनल पार्क में, यहाँ पर फ्लोरा फौना सबको प्रोटेक्ट किया जाता है और सबका ख्याल रखा जाता है। यहाँ पर टारगेट क्या होता है, टारगेट होता है कि भाई इकोसिस्टम बना, बचाना है।
इकोसिस्टम क्या होता है? इकोसिस्टम के बारे में आपने पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा तो सिंपली समझा देता हूं कि देखो कोई खास इलाका है, किसी खास इलाके में रहने वाले जो सारे जीव जंतु हैं जो कि एक दूसरे के ऊपर डिपेंड करते हैं अपने लाइफ को चलाने के लिए और साथ साथ अपने आसपास के जो नेचर है उसके ऊपर डिपेंड करते हैं, तो इन सब का एक मिला जुला जो सिस्टम है इसी को इकोसिस्टम बोला जाता है। मतलब सिंपली यहां पर अगर हम लोग बात करें, मान लो कि ये क्या है, ये बड़ा सा कोई पार्क है, नेशनल पार्क है। अब इस नेशनल पार्क में हो सकता है कि बहुत सारे पेड़ हो, इसी प्रकार से बहुत सारे पेड़ हो, ठीक है। यहां पर आपको बहुत सारे जानवर रहते हो, बहुत सारे जानवर रहते हैं। इसके साथ साथ यहां पर बहुत सारे कीड़े मकोड़े रहते हैं छोटे छोटे। तो यहां पर इस नेशनल पार्क में जितने भी जीव जंतु हैं, चाहे कोई जानवर है, चाहे कोई प्लांट है, चाहे कोई कीड़े मकोड़े, सांप वगैरह कुछ भी है, ये सब जो हैं अपनी जिंदगी के लिए एक दूसरे के ऊपर डिपेंड करते हैं। जैसे यहां पर ये जो जानवर है, ये मान लो अगर बकरी है तो जाकर के प्लांट को खाएगा, और ये प्लांट है इसको सरवाइव करना है, जिंदा रहना है तो क्या करेगा, सूर्य की रोशनी लेगा। यहां पर इस पार्क में जो जमीन है, जमीन से पानी लेगा, ठीक है। इसके साथ साथ यहां पर जब कोई जानवर मर जाएगा तो उसके शरीर से इस मिट्टी को न्यूट्रिएंट मिलेगा तो वो एब्जॉर्ब कर लेगा, ठीक है। इसी प्रकार से ये बकरी है अगर, तो बकरी अगर है तो इसको कोई शेर आकर के खा लेगा, तो शेर है, शेर मर गया तो उसके उसके शरीर से न्यूट्रिएंट्स प्लांट को मिल गए। इसी प्रकार से छोटे-छोटे कीड़े मकोड़े हैं, उनको कुछ ना कुछ यहां से फायदा हो जाता है। मतलब बात यह है कि ये जो नेशनल पार्क है इसमें जितने भी ऑर्गेनिज्म हैं, चाहे वो प्लांट हो चाहे वो एनिमल हो, खुद को जिंदा रखने के लिए दूसरे ऑर्गेनिज्म के ऊपर डिपेंड करता है और साथ में अपने सराउंडिंग के ऊपर भी डिपेंड करता है, अपने आसपास के नेचर के ऊपर भी। नेचर मतलब क्या, यहां जो पानी है, यहां जो जमीन है, यहां जो सूर्य की रोशनी आ रही है, उनकी बात कर रहे हैं। तो इन सबका जो एक सिस्टम हुआ जिसमें कि सभी ऑर्गेनिज्म एक दूसरे के ऊपर डिपेंड करते हैं और अपने आसपास के नेचर के ऊपर डिपेंड करते हैं खुद को सरवाइव करने के लिए, उसी को हम लोग इकोसिस्टम बोलते हैं। जैसे यहां पर अगर हम लोग देखें तो यहां पर जो नेशनल पार्क मैंने बोला, नेशनल पार्क का एक इकोसिस्टम हो सकता है। कोई तालाब है तो तालाब का अपना इकोसिस्टम हो सकता है, तालाब के अंदर रहने वाले सारे जीव जंतु एक दूसरे के ऊपर डिपेंड करेंगे और वो अपने नेचर के ऊपर डिपेंड करेंगे, अपने सराउंडिंग के ऊपर, एनवायरनमेंट के ऊपर। तो यहां पर जो इकोसिस्टम है अलग-अलग इलाके का अलग-अलग हो सकता है उस इलाके के जरूरतों के हिसाब से। अब यहां पर बताया गया कि देखो भाई सतपुड़ा नेशनल पार्क जो है यहां पर हमको रॉक शेल्टर्स भी देखने को मिलते हैं। रॉक शेल्टर्स कहने का मतलब कि आज के हजारों साल पहले जो लोग रहा करते थे वो गुफाओं वगैरह में रहा करते थे, तो उसके सबूत यहां पर मिलते हैं। यहां पर प्री हिस्टोरिक ह्यूमन लाइफ के सबूत मिलते हैं कि लोग यहां जंगलों में रहा करते थे। यहां पर एक प्रकार से रॉक पेंटिंग भी मिला है।
कुल मिलाकर 55 रॉक शेल्टर्स मिले हैं और यहाँ पर ये कहां मिले हैं, पचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व में। और यहाँ पर एनिमल्स की तस्वीरें हमको पेंटिंग में दिखती हैं, जो कि लोग, अ, लोग फाइट कर रहे हैं, हंटिंग कर रहे हैं, डांसिंग कर रहे हैं, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट बना रहे हैं, ये सब चीजें करते हुए यहाँ पर लोग हमें दिखते हैं इन तस्वीरों में। ये भी सब चीजें यहाँ पर मिली। अब यहाँ पर आगे बढ़े तो आगे यहाँ पर क्या कहता है कि as children move ahead they see a board with Satpura tiger reserve written on it. तो यहाँ पर अब बच्चों को क्या दिखता है, टाइगर रिजर्व दिखता है। तो टाइगर रिजर्व क्या है भाई? तो यहाँ पर देखिए क्या है कि हमारे देश में जब भी किसी खास प्रजाति की आबादी कम हो जाती है तो उस खास एक खास स्पीसीज को बचाने के लिए सरकार प्रोजेक्ट लॉन्च करती है। तो क्या हुआ था, हमारे देश में एक ऐसा समय आया था जिस समय टाइगर्स की संख्या बहुत कम हो चुकी थी, तो सरकार ने कोशिश किया कि भाई हम लोग क्या करते हैं, एक स्पेशल प्रोजेक्ट, प्रोजेक्ट चलाते हैं ताकि टाइगर्स की संख्या को मेंटेन किया जा सके, बचा करके रखा जा सके। और यहाँ पर इसी के लिए प्रोजेक्ट टाइगर लॉन्च किया गया था। ये शायद मेरे ख्याल से 1972 में लॉन्च किया गया था ताकि टाइगर्स के पॉपुलेशन को बढ़ाया जा सके। और बहुत सारे इलाके जहाँ पर टाइगर्स मौजूद थे वहाँ पर टाइगर रिजर्व घोषित किए गए थे ताकि वहाँ पर टाइगर्स के पॉपुलेशन को बढ़ाया जा सके। ठीक है, यहाँ पर यही चीज कहता है कि the objective of this project was to ensure the survival and maintenance of tiger population in the country. Tigers के सर्वाइवल और उनका मेंटेनेंस करने के लिए यह प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया था। ठीक है, अब यहाँ पर आगे बढ़े तो आगे यहाँ पर क्या है, are tigers still found in this forest, I hope I can see a tiger. भाई टाइगर तो पाए जाते हैं, आज भी इंडिया में बहुत सारे पाए जाते हैं। और ये जो, अ, लॉन्च किया गया था प्रोग्राम ये सक्सेसफुल रहा क्योंकि बहुत अच्छी मात्रा में अब हमारे देश में टाइगर्स हो चुके हैं। कहता है कि tiger is one of the many species which are slowly disappearing from our forest, but the Satpura Tiger Reserve is unique in the sense that, uh, that a significant increase in the population of tigers has been seen here. तो यहाँ पर क्या है, टाइगर्स की संख्या हमारे देश में लगातार कम होते जा रही है। हमारे देश के जंगलों में पहले बहुत बड़ी संख्या में टाइगर्स पाए जाते थे, लेकिन आज के समय में बहुत कम संख्या उनकी बची हुई है। इसलिए सरकार को ऐसे प्लान्स भी लॉन्च करने पड़े। लेकिन आज अगर हम लोग देखें तो धीरे-धीरे जब से ये, अ, प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया है, हमने टाइगर्स की संख्या को बढ़ाने में काफी सफलता पाई है। और कहता है कि once upon a time animals like lions, elephant, wild buffalo and barasingha were also found in Satpura National Park. Animals whose number are diminishing to a level that they might face extinction are called endangered animals. तो यह भाई endangered animals क्या होते हैं?
ऐसे animals, animals whose numbers are diminishing to a level that they might face extinction are called, are known as endangered animals. मतलब ऐसे जानवर जिनकी संख्या इतनी कम हो चुकी है कि वो विलुप्ति के कगार पर हैं, वो दुनिया से गायब होने के कगार पर पहुंच चुके हैं, उनकी संख्या इतनी कम हो चुकी है, तो ऐसे जो animals होते हैं उनको इंडेंजर्ड animals बोला जाता है। जैसे कि मान लो कि जो हमारे देश में टाइगर्स हैं उनकी बात करते हैं, तो टाइगर्स की संख्या एक समय में हमारे देश में 300 या 350 पहुंच गई थी। सोचो कि हमारे पूरे देश में कितने टाइगर्स हैं भाई, 300 से 350। अगर उनको नहीं बचाया जाएगा और लगातार लोग उनका हंटिंग करेंगे, उनका शिकार करेंगे, तो एक समय ऐसा आएगा कि हमारे देश में एक, एक भी टाइगर नहीं बचेगा। तो ये जो स्पीसीज हो गए ये क्या हो गए, इंडेंजर्ड स्पीसीज हो गए, पूरी तरीके से गायब, मतलब गायब हो सकते हैं। इसी प्रकार से बहुत सारे दूसरे animals भी हैं जिनके ऊपर इसी प्रकार का खतरा है कि वो गायब हो जाएंगे, तो इनको प्रोटेक्ट करने की जरूरत होती है। अब यहां पर आगे बूझो बात करती है डायनासोर्स की। देखो भाई, डायनासोर्स हमारे पृथ्वी पर हुआ करते थे, लेकिन आज के हजारों साल, लाख, हजारों मैं बोल रहा हूं, करोड़ों साल पहले वो क्या हो गए, हमारी दुनिया से एक्सटिंक्ट हो गए, पूरी तरीके से गायब हो गए। ठीक है, कहता है कि सर्वाइवल ऑफ सम, यहां देखिए वाइल्ड बफेलो का तस्वीर आपको दिख रहा है, आपके आसपास पाने वाले जो बफेलो होते हैं उनसे बहुत ही अलग ये होते हैं, उनका पूरा लुक अलग होता है। ठीक है, कहता है कि survival of some animals have become difficult because of disturbance in their natural habitat. कहता है कि बहुत सारे ऐसे जीव जंतु हैं जिनका सर्वाइवल आज के समय में बहुत ही मुश्किल हो चुका है, क्योंकि जो उनका नेचुरल घर है, नेचुरल हैबिटेट है, उसमें बहुत ज्यादा डिस्टर्बेंस हो रहा है। कहता है कि यहां पर प्रोफेसर अहमद कहते हैं कि tells them that in order to protect plant and animal, strict rules are imposed in all national parks. Human activities such as grazing, poaching, hunting, capturing of animals और collection of firewood, medicinal plant etcetera are not allowed. मतलब जो नेशनल पार्क होते हैं उसमें किसी भी प्रकार का छेड़छाड़ अलाउड नहीं होता है, लोगों की एंट्री तक अलाउड नहीं होती है। अगर एंट्री अलाउड होती है तो स्पेशल कंडीशन में अलाउड होती है, जहां पर उनको गाइड्स वगैरह दिए जाते हैं, तब लोगों को एंट्री अलाउड होती है। यहां तक कि लोगों को यहां से मेडिसिनल प्लांट भी लेना अलाउड नहीं होता है, फायरवुड के लिए लकड़ी लेना अलाउड नहीं होता है, जानवरों को पकड़ना, हंटिंग करना, पोचिंग करना कुछ भी अलाउड नहीं होता है। ये बहुत ज्यादा प्रोटेक्टेड एरियाज होते हैं। ठीक है, अब यहां पर पहेली एक सवाल पूछती है, are only big animals facing extinction? क्या जो हमारे आसपास जो बहुत बड़े-बड़े animals पाए जाते हैं सिर्फ उनके ऊपर खतरा है क्या? तो आंसर है नहीं। हमारे आसपास जो छोटे-छोटे animals होते हैं उनके ऊपर बहुत ज्यादा खतरा है।
और बहुत सारे छोटे-छोटे एनिमल्स जो हैं वो एक्सटिंक्ट भी हो चुके हैं, क्योंकि यहाँ पर जो छोटे जानवर होते हैं, छोटे एनिमल्स होते हैं, उनके ऊपर हम लोग ध्यान नहीं देते, वो एक प्रकार से उतने हाईलाइट नहीं होते। जैसे अगर किसी इलाके में बाघ आएगा तो सबको पता है कि भाई बाघ आया है, बहुत बाघ जोर से आवाज करता है, इसके साथ साथ वो बहुत ही बड़ा होता है, तो ये दिख जाता है हमको। लेकिन कई बार क्या होता है, हम लोग अपने आसपास पाए जाने वाले जो स्नेक्स होते हैं, फ्रॉग्स होते हैं, लिजार्ड, बैट, आउल्स, ये सब होते हैं, इनको बिना सोचे समझे मार देते हैं। हमारे घर के आसपास अगर कोई सांप दिखता है ना, तुरंत उसको मार दिया जाता है। कोई अगर मेंढक आपके घर में आ गया तो लोग मार देते हैं। इसी प्रकार से लिजार्ड को भी, बैट, ओल, ये सब जो छोटे-छोटे जानवर हैं, इनको भी मार दिया जाता है। ये लोग सोचते ही नहीं है कि इनके ऊपर भी खतरा हो सकता है, ये भी गायब हो सकते हैं, पृथ्वी से हो सकता है कि ये गायब हो जाएं। तो बात यहां पर यह है कि ये सारे जानवर भी हमारी दुनिया के इकोसिस्टम के लिए बहुत ही जरूरी होते हैं, लेकिन हम इनको बिना सोचे समझे मारते चलते हैं, क्योंकि हमें दिल देखने में लगता है यार ये तो छोटा सा है, इसका क्या इंपॉर्टेंस है, लेकिन रियलिटी में ये बहुत ही इंपॉर्टेंस होते हैं। इकोसिस्टम में सारे जानवर इंपॉर्टेंट होते हैं, जितने भी जानवर हैं, जितने भी प्लांट्स हैं, सबका एक इंपॉर्टेंस होता है, सबका एक जरूरत होता है। कहता है कि they form part of food chain and food web. Food chain वगैरह के बारे में आगे क्लासेस में पढ़िएगा तो उसका ये पार्ट बनाते हैं, ठीक है। अब इकोसिस्टम की बात की गई है कि an ecosystem is made of all the plants, animal and micro organism in an area along with non living component such as climate, soil, river, deltas. तो इकोसिस्टम को मैंने आपको समझा दिया, तो ये चीज आप पढ़ लेंगे तो और भी समझ में आ जाएगा, नहीं तो ऐसे तो आप समझ ही चुके हैं। अब इसके बाद यहां पर आगे बढ़े तो आगे हमारे सामने क्या है टॉपिक, रेड डाटा बुक। अब यहां पर बात यह है कि जो बूझो है वो सवाल पूछता है कि क्या सारे इंडेंजर्ड स्पीसीज का कोई रिकॉर्ड रखा जाता है क्या? जी हां, रखा जाता है, वही है रेड डाटा बुक। कहता है कि professor Ahmed explains about red data book to the children. He tells them that red data book is the source book which keeps a record of all the endangered animal and plants. तो सरकार एक रिकॉर्ड रखती है कि भाई कितने जानवर जो हैं इंडेंजर्ड हैं, कितने प्लांट्स इंडेंजर्ड हैं, उनका जो रिकॉर्ड जिस किताब में या जिस बुक में रखा जाता है उसको रेड डाटा बुक बोला जाता है, ठीक है। Red Data Book is maintained internationally by an organization. India also maintained Red Data Book for plant and animal found in India. तो यहां पर बात है कि भाई देखो इंडिया जो की जो सरकार है वो अपने देश में जो जानवर हैं, इंडेंजर्ड स्पीसीज हैं, उनके ऊपर ध्यान रखती है। इसी प्रकार से इंटरनेशनल पर भी एक ऑर्गेनाइजेशन है जो कि दुनिया के अलग-अलग देशों में कहां पर कौन सा जानवर के ऊपर खतरा है इसके ऊपर भी नजर रखती है, ध्यान रखती है, ठीक है। अब यहां पर बात एक आता है माइग्रेशन का।
अब ये माइग्रेशन भी हमारे फॉरेस्ट से ही जुड़ा हुआ है, जानवरों से ही जुड़ा हुआ है, तो इसको समझते हैं। कहता है कि the excursion party then enters deeper into the forest under the guidance of Madhav ji. They sit near Tawa Tawa reservoir to relax for some time. ये लोग घूमते घूमते कहां पहुंच जाते हैं भाई, जो हमारा पंचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व है उसके एक इलाके में पहुंच जाते हैं, तवा रिजर्वायर के पास। तो यहां पर देखते हैं जो पहेली है वो देखती है कि यहां पर बहुत सारे बर्ड हैं जो कि नदी के आसपास बैठे हुए हैं, और माधव जी इन बच्चों को बताते हैं कि ये सारे बर्ड्स कैसे बर्ड हैं, माइग्रेटरी बर्ड हैं। माइग्रेटरी बर्ड कहने का मतलब क्या हुआ? मतलब कि ये सारे जो बर्ड्स हैं ये इस इलाके के रहने वाले बर्ड्स नहीं हैं, बल्कि ये किसी दूसरे इलाके में रहने वाले बर्ड्स हैं। ये अच्छे मौसम की वजह से ये हजारों किलोमीटर की यात्रा करके यहां पर आते हैं। क्यों? क्योंकि जहां पर ये ओरिजिनली रहते हैं वहां पर मौसम बहुत ही ठंडा हो गया है या बहुत ज्यादा गर्म हो गया है, वहां पर जिंदा रहना मुश्किल है या फिर वहां पर बच्चे जन्म देना मुश्किल है। इस वजह से ये बच्चे माइग्रेट माइग्रेट करके यहां पर आते हैं। तो यहां पर जनरली जो ये बर्ड्स आते हैं, कई बार देखिए बहुत सारे बर्ड्स होते हैं जो कि रशिया से या फिर बहुत दूर दूर से यहां पर इंडिया में आते हैं। जैसे गुजरात में कुछ इलाके हैं, मुझे नाम याद नहीं है, वहां पर आप देखिएगा तो बहुत सारे माइग्रेटरी बर्ड्स आते हैं, और भी इलाकों में बहुत सारे माइग्रेटरी बर्ड्स आते हैं। क्यों आते हैं? इसका सिंपली का, कारण यह है क्योंकि यहां पर जब उनके इलाके में क्लाइमेटिक चेंजेस होते हैं, ठंडी या गर्मी बढ़ जाता है, तो उस मौसम को अवॉइड करने के लिए यहां पर वो आ जाते हैं। यही चीज कहता है कि migratory birds fly to far away areas every year during a particular time because of climatic changes. Climatic changes की वजह से वो बहुत दूर दूर जाते हैं। और ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ इंडिया में आते हैं, बहुत सारे बर्ड्स दूसरे इलाके में जाते हैं, अलग-अलग इलाकों में ये बर्ड्स जाते रहते हैं। They fly for laying eggs as, as the weather in their natural habitat become very cold and inhospitable. Birds who cover long distance to reach another land are known as migratory birds. वैसे बर्ड्स जो कि अपने घर को छोड़कर बहुत लंबा डिस्टेंस कवर करके किसी दूसरे इलाके में पहुंचते हैं, ऐसे बर्ड्स को माइग्रेटरी बर्ड्स बोला जाता है। इंडिया में बहुत बड़ी संख्या में माइग्रेटरी बर्ड्स आते हैं, उसी प्रकार से दूसरे देशों में भी माइग्रेटरी बर्ड्स बहुत बड़ी संख्या में जाते हैं। अब यहां पर रिसाइकलिंग ऑफ पेपर, पेपर की बात की गई, पेपर की क्यों बात की गई है? यहां पर बात यह है कि हम लोग बात कर रहे हैं डिफॉरेस्टेशन का, और डिफॉरेस्टेशन से जुड़ा हुआ है पेपर। क्यों भाई पेपर क्यों जुड़ा हुआ है? क्योंकि अगर हम लोग देखें तो यहां पर एक टन पेपर बनाने के लिए कितना, एक टन पेपर बनाने के लिए सत्रह पूरे बड़े पेड़ों को काटना पड़ता है। इसलिए हमें ज्यादा से ज्यादा पेपर को सेव करने की जरूरत है, ताकि हम ज्यादा पेपर सेव करेंगे तो क्या होगा, कम से कम पेड़ काटने पड़ेंगे। सोचिए कि एक टन पेपर बनाने के लिए कितने पेड़ काटने पड़े, सत्रह पूरे बड़े बड़े पेड़, बड़े बड़े पेड़ काटने पड़े। तो यहां पर देखिए जो है प्रोफेसर अहमद, वो बच्चों को बचाते हैं, बताते हैं कि देखो भाई, जो हमारे पास पेपर है उसको पाँच से सात बार रिसाइकल किया जा सकता है। तो अगर हर बच्चा अपना सारा पेपर सेव करेगा या ज्यादातर पेपर को सेव करेगा, अगर उसका रिसाइकलिंग पॉसिबल हो पाएगा, रिसाइकलिंग होगा, तो यहाँ पर जो बच्चे हैं वो पेड़ों को बचाने में बहुत ज्यादा मदद कर सकते हैं कि भाई पेड़ अगर काटने पड़ रहे हैं हमारे पेपर को बनाने के लिए, अगर हम पेपर का रिसाइकलिंग करने में मदद कर दें, उनको सेव करके रिसाइकलिंग के लिए भेज दें, तो यहाँ पर इस वजह से क्या होगा, यहाँ पर हम लोग बहुत बड़ी संख्या में पेड़ों को बचा सकते हैं अगर बड़े स्तर पर हम लोग पेपर का रिसाइकलिंग करते हैं तो। ठीक है, अब इसके साथ साथ यहाँ पर यह भी बताता है कि देखो भाई, रिसाइकलिंग करने से सिर्फ ऐसा नहीं है कि हम लोग पेड़ बचाएँगे, बल्कि उसके अलावा हम लोग वाटर भी बचाएँगे, एनर्जी भी बचाएँगे जो कि पेपर बनाने में लगता है। तो ये, ये भी एक तरीके से हम लोगों को फायदेमंद हो पाएगा। कहते हैं कि moreover the amount of harmful chemical used in paper making will be reduced. Paper बनाने में जो केमिकल्स रिलीज होते हैं वो भी एक प्रकार से कम रिलीज होंगे। अब यहाँ पर देखिए परमानेंट सॉल्यूशन की बात कह रहा है। बूझो पूछता है कि भाई यहाँ पर हमारे पास जो इतनी बड़ी समस्या है डिफॉरेस्टेशन की, उसका परमानेंट सॉल्यूशन क्या है? तो भाई परमानेंट सॉल्यूशन है एफॉरेस्टेशन, मतलब कि रिफॉरेस्टेशन। तो यहाँ पर मतलब सिंपली क्या हुआ, मतलब कि भाई हम लोग पेड़ काटते हैं ना, क्या करो, पेड़ लगाना चालू कर दो, जितने ज्यादा पेड़ लगा लोगे उतना अच्छा रहेगा। तो ये चीज यहाँ पर प्रोफेसर अहमद बताते हैं। कहता है कि professor Ahmed suggest that the answer to deforestation is reforestation. Reforestation is restocking of the destroyed forest by planting new trees. जो हमारे पेड़ गायब हो चुके हैं उनको फिर से वापस लाने का क्या तरीका हो सकता है, रिफॉरेस्टेशन। कहता है कि the planted trees should generally be of the same species which were found in that forest. कहता है कि भाई देखो, रिफॉरेस्टेशन करना है, पेड़ लगाना है, लेकिन पेड़ लगाने समय हमें यह ध्यान रखना है कि यहाँ पर जो पहले पेड़ हुआ करता था वही पेड़ हम लोग दोबारा लगाएँ, किसी दूसरे प्रजाति के पेड़ को यहाँ पर हम लोग ना लगाएँ। ठीक है, we should plant at least as many trees as we cut. Reforestation can take place naturally also. कहता है कि भाई देखो, जितने पेड़ काटो उतने पेड़ लगाना चाहिए, और साथ साथ बात यह भी है कि रिफॉरेस्टेशन करने की हर बार जरूरत नहीं होती, कई बार रिफॉरेस्टेशन खुद से भी हो जाता है। मतलब सिंपली ये सोचो कि तुम अगर किसी इलाके में जा रहे हो, खेती हो रहा है, अगर उस जमीन को तुम 10 साल के लिए छोड़ दो ना, तो 10 साल के बाद तुमको दिखेगा कि वहाँ पर बहुत पेड़ वगैरह आ चुके हैं। ऐसा होता है, नेचुरली होता है कि तुम किसी इलाके को साफ ना करो तो वहाँ पर झाड़ियाँ उग जाती हैं, और उसी इलाके को तुम 10 साल, 20 साल, 50 साल के लिए छोड़ दो ना, तो वहाँ पर तुमको बड़े-बड़े पेड़ अपने आप उगते हुए दिख जाएँगे।
कहता कि if the deforested areas is area is left undisturbed it reestablishes itself. In natural reforestation there is no role of human being. Natural reforestation में ह्यूमंस का कोई रोल नहीं होता, वो अपने से होता है। We have already caused tremendous damage to our forest. हमने बहुत बड़े स्तर पर अपने आसपास के जंगलों को नुकसान पहुंचा दिया है। तो ये एक चीज तरीके से हम लोग बहुत गिल्टी हैं अपने नेचर के प्रति कि भाई हम जितना फायदा नहीं कर रहे हैं अपने सराउंडिंग का, अपने एनवायरनमेंट का, अपने अर्थ का, उससे बहुत ज्यादा हमने नुकसान कर दिया है। ठीक है, अब यहां पर देखिए कहता है कि plantation of more trees is the only option. Professor Ahmad told them, told them that in India we have Forest Conservation Act. This act is aimed at preservation and conservation of natural forest and meeting the basis, uh, basic need of people living in, uh, in or near the forest. After some rest, Madhavji asked the children to start heading back because it is not advisable to stay in the jungle after sunset. On getting back, Professor Ahmad and the children thank Madhavji for guidance, guiding them through this exciting experience. ठीक है भाई, चैप्टर आप समझ गए। सिंपल सा चैप्टर है कि भाई हम लोग फॉरेस्ट को बचाना चाहिए, कैसे बचाना चाहिए, क्या प्रॉब्लम्स हैं, क्या सॉल्यूशन है, ये सारी चीजें आप लोग समझ चुके हैं। तो यहां पर हमारा चैप्टर समाप्त हो गया। मिलते हैं हम आपसे अगले वीडियो में अगले चैप्टर के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।